TAFTISH जेम्स हेडली चेज। यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। ऑडियोबुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। TAFTISH जेम्स हेडली चेज अनुवाद। वैलेरी बर्नेट आँखें बंद किए, सिर को हेडरेस्ट के सहारे टिकाए बाथटब में लेटी हुई थी। अधखुली खिड़की से होकर नीचे टेरेस की आवाजें उस तक आ रही थी। ये आवाजें खुशनुमा एहसास जगाने वाली थीं, इसलिए वैलेरी इसे सुनकर खुश थी। खुशी का एक दूसरा कारण यह भी था कि वे लोग स्पेनिश वे के इस होटल में आकर ठहरे थे। यहाँ वाकई वो सब चीजें मुहैया थीं जिनके बारे में बताया गया था। वह सोच रही थी कि निश्चय ही ये होटल उन बेशुमार होटलों से अब तक का सबसे उम्दा होटल था जहाँ वह पहले ठहर चुकी थी। उसने अपनी आँखें खोलीं और एक नज़र अपने खूबसूरत सांचे में ढले जिस्म पर डाली। केवल जिस्म के ऊपरी सामने के हिस्से और कूल्हों के इर्द-गिर्द दो सफ़ेद लकीरें नुमाया थीं, बाकी जिस्म सूरज की तपिश के चलते सुनहरी रंगत में ढल चुका था। स्पेनिश बे में आए उन्हें अभी महज हफ्ता ही हुआ था, लेकिन तपते सूरज की तपिश में उसकी चमड़ी तेजी से बगैर झुलसे सुनहरी रंगत में आ चुकी थी। उसने अपना गीला हाथ आगे बढ़ाया और सोने और प्लैटिनम के इस्तेमाल से बनी वह घड़ी उठाई जो क्रिस ने उसे बतौर शादी का तोहफा दी थी। उसने समय देखा। बारह बजने में बीस मिनट बाकी थे। वह पूरे इत्मीनान से कपड़े पहन सकती थी और तैयार होकर नीचे टेरेस पर पहुंचकर एक गिलास ठंडी मार्टीनी का लुत्फ उठा सकती थी। हालाँकि अभी तक वह क्रिस के सामने मार्टीनी पीने को लेकर उतनी सहज नहीं हो सकी थी, क्योंकि क्रिस अब केवल टोमेटो जूस ही पीता था। इसके लिए भी वह कभी कभार खुद को ही दोषी समझने लगती थी कि क्रिस अब शराब नहीं पी सकता था। लेकिन डॉक्टर ने उसे चेताया हुआ था कि क्रिस के सामने उसे बिल्कुल सामान्य और सहज बने रहना था, क्योंकि अगर क्रिस को जरा भी इस बात का पता चलता कि उसकी खातिर वैलेरी अपनी पुरानी जिंदगी के तौर तरीकों को बदल रही है, तो यह बात क्रिस के लिए बुरी साबित हो सकती थी। अभी उसने बाथरूम के कोने में रखी छोटी सी मैच पर घड़ी रखी ही थी कि।
टेलीफोन की घंटी बजी। उसने जल्दी से तौलिए में हाथ फिराया और रिसीवर उठा लिया। आपके लिए न्यूयॉर्क से कॉल है, मिसेस बर्नेट। ऑपरेटर ने बताया, बात करेंगी? जरूर पापा की ही कॉल होगी। उनके अलावा तो किसी को नहीं पता है कि हम लोग स्पेनिश बे में हैं। वैलेरी ने सोचा। हाँ, उसने जवाब दिया। थोड़ी सी फिक्र और झुंझलाहट के चलते उसकी भौहें सिकुड़ सी गई। उसने अपने पिता से कहा था कि उन्हें अकेला छोड़ दें। चलो कोई बात नहीं, हफ्ता भर छोड़ा भी तो ये तो उसकी ही गलती थी जो वे फोन कर रहे थे। उसने उन्हें कोई चिट्ठी भी तो नहीं लिखी थी, जबकि वह अच्छे से जानती थी कि वे उसे लेकर हमेशा से कितने फिक्रमंद थे। दूसरी ओर से पिता की आवाज आई। उसकी आवाज काफी प्रभावशाली और गंभीरता की छाप लिए हुई थी। अक्सर पिता से बात करते हुए वैलेरी को यह एहसास बड़ी शिद्दत से होता था कि अगर उसका पिता एक बिजनेस टाइकून न होता तो निःसंदेह शेक्सपियर के नाटकों का एक शानदार और कामयाब अभिनेता होता। वाल, कैसी हो? Hello daddy. क्यों, क्या हुआ? सब ठीक है। बाल बेटा, मुझे तुम्हारी फिक्र हो रही थी। मैं तुम्हारी चिट्ठी या फोन का इंतजार कर रहा था। सॉरी डैड, यहाँ आकर ऐसा मन रमा कि भूल गई। मैं जानती हूँ कि मुझे आपको। चलो कोई बात नहीं। क्रिस कैसा है? वो बिल्कुल अच्छा है। ठीक है। पता है डैडी, अभी गई रात ही हम लोग आपके बारे में बातें कर रहे थे और वह। मैं केवल इतना जानना चाहता हूं कि वह कैसा है। देखो वाल, अभी पांच मिनट के बाद मुझे एक मीटिंग अटेंड करनी है, इसलिए वक्त मत खराब करो। वो कैसा है? उसने कसमसा कर पानी में अपनी टांगें इधर उधर फिराईं। फिर बोली, ओह डैडी, बताया तो अभी कि वो बिल्कुल ठीक है। मुझे अब भी लगता है कि तुम्हें वहां उसके साथ अकेले नहीं होना था। वो अब भी बीमार है। और वो उसके होंठ की वो फड़फड़ाहट और मुंह का तिरछापन गया कि नहीं? सच बताओ।
वाल ने अपनी आँखें मूंद लीं। उसे ठंडक का एहसास हुआ। पता नहीं पानी यकायक ठंडा हो चला था या फिर उसका बदन ही ठंडा पड़ने लगा था। अब तो पहले से काफी सही हो गई है, उसने कहा। अच्छा, लेकिन अभी गई तो नहीं न? हाँ, लेकिन क्या अब भी वह वैसे ही किसी जीते जागते मुर्दे की तरह ही पड़ा रहता है? अपनी आँखों में यकायक उमड़ घुमड़ आए आंसुओं की मौजूदगी का संज्ञान लेते हुए वह खुद को संभालती हुई बोली, वह वह अब भी उसी तरह बैठा रहता है। लेकिन मैं जानती हूँ डैड कि वह जरूर ठीक हो जाएगा। मुझे पता है कि अब वह पहले से काफी बेहतर है। डॉक्टर गुस्ताव क्या कहता है? जवाब देने से पहले वाल ने आगे बढ़कर तब से पानी निकालने वाली नॉब को घुमाया, फिर बोली, उनका कहना है कि क्रिस में अब काफी सुधार हो रहा है, लेकिन पूरी तरह ठीक होने में अब भी वक्त लगेगा। वक्त? और कितना वक्त? पिछले 18 महीनों से तो वह इसी तरह जीते जागते मुर्दे की तरह चलता फिरता घूम रहा है। ऐसी बातें मत किया करिए डैडी। मुझे पता है कि कितना अरसा गुजर गया है, मगर उसकी हालत को देखते हुए यह वक्त कोई बहुत ज्यादा तो बहुत ज्यादा हो गया है। देखो वैलेरी, तुम अब 25 बरस की हो चुकी हो। किसी भी सामान्य औरत की ही तरह जीती जागती भरपूर इच्छाओं से भरी पूरी और तंदुरुस्त औरत। तुम हमेशा इस तरह की जिंदगी जीती नहीं रह सकती। ये सरासरे तुम्हारी खुद के साथ की जा रही नाइंसाफी है। मुझे तुम्हारी बहुत फिक्र है। तुम किसी ऐसे आदमी के पल्ले बंधे नहीं रह सकती जो। तैंतीस। डैडी, यकायक उसकी आवाज तीखी हो उठी, मैं क्रिस से प्यार करती हूँ। मैं उसकी बीवी हूँ। मैं अब इस तरह की बकवास सुनना बर्दाश्त नहीं करूंगी। और ये मेरा खुद का जाती मामला है, आपका इससे कोई लेना देना नहीं। कुछ पलों के लिए खामोशी छा गई। फिर उसके पिता ने अपने लहजे में थोड़ी नरमी घोलते हुए कहा, मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ मेरी बच्ची। मैं तुम्हें लेकर फिक्रमंद हुए बगैर भला कैसे रह सकता हूँ? चलो ठीक है, अब से आगे मैं कोई दखल नहीं दूंगा, लेकिन मुझे मालूम तो होना चाहिए न कि आखिर क्या चल रहा है और क्या नहीं। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है कि तुम मुझे जरूर बताओगी, और बेटा याद रखना कि अगर मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकता हूं तो जरूर करना चाहूंगा। कुछ भी।
शुक्रिया डैडी। जरूर, लेकिन मैं सच में खुद ही इसे संभाल लूंगी। उसने पानी से खाली हो चुके बाथ टब में लेटे-लेटे ही अपने ऊपर एक तौलिया डाल लिया और बोली, डैडी मैं नहा रही थी, मुझे ठंड लग रही है। क्रिस क्या कर रहा है? वह टेरेस पर है, बैठा ओलिवर ट्विस्ट पढ़ रहा है, वाल ने बताया। आजकल उसके सिर पर चार्ल्स डिकेंस को समझने का फितूर सवार है। वह किताबों का पूरा सेट ही खरीद लाया है और उन्हीं में सिर खपा रहा है। अच्छा, लाइन पर एक क्षण के लिए खामोशी छा गई। वाल को दूसरी ओर फुसफुसाकर कुछ कहे जाने का स्वर सुनाई पड़ा। फिर उसके पिता की धीर गंभीर आवाज पुनः आई, मैं अब चलता हूँ वाल, लेकिन पक्का न कि तुम सब संभाल लोगी। हाँ डैडी। ठीक है, मगर भूलना मत, अगर तुम्हें कभी भी मेरी जरूरत महसूस हो, मैं सिर्फ एक फोन कॉल की दूरी पर हैं। मैं पाँच बजे तक ऑफिस वापस आ जाऊंगा। उससे पहले तुम्हारी मुझसे बात हो पाना संभव न होगा क्योंकि मैं इधर-उधर भागदौड़ में व्यस्त रहूंगा। लेकिन लेकिन मुझे आपकी जरूरत नहीं पड़ेगी डैडी। सिर्फ याद रखने को लिए बोल रहा हूं। अब चलता हूं बेटा, बाय। उसने फोन रख दिया और बाथ टब से बाहर निकली। उसे तेज ठंड लग रही थी। उसने जल्दी से तौलिया लेकर अपना शरीर सुखाया और नीली सफेद पोल्का डॉट पोशाक में खुद को लपेटते हुए तेजी से चलती हुई खूब बड़े से बेडरूम में आई और उसे पार करके बालकनी में आ गई। बालकनी से पूरे वेका, इसकी खाड़ी, मीलों दूर तक पसरी रेत और जगह जगह धूप से बचने के लिए लगाई गई छतरियों समेत दिलकश नजारा किया जा सकता था। उसने नीचे टेरेस पर उस ओर देखा जहां क्रिस थोड़ी देर पहले बैठा था। लाउंजिंग चेयर खाली पड़ी थी। नीले कवर वाली ओलिवर ट्विस्ट की प्रति पास ही पथरीले फर्श पर खुली पड़ी थी। टाइम्स किसी अज्ञात आशंका से ग्रस्त होकर उसने पूरे टेरेस के एक कोने से दूसरे कोने तक अपनी दृष्टि दौड़ाई। उसका दिल बैठने लगा। उसने फिर उन टेरेस पर मौजूद शराब पीते, बातचीत करते लोगों के हुजूम, एक मेज से दूसरी मेज तक शराब लेकर सफेद वर्दीधारी वेटरों की आवाजाही, दरवाजे के पास खुली धूप में खड़े सफेद वर्दीधारी लंबे टंगे दबान और उससे परे मंथर गति से हरहराते समंदर और उस वक्त लगभग उजाड़ से पड़े रेतीले मैदान, सब और अपनी दृष्टि दौड़ाई, मगर कहीं भी उसे क्रिस की मौजूदगी का एहसास न हुआ।
स्पेनिश वे होटल फ्लोरिडा के महँगे और ऐश्वर्यशाली होटलों में से एक था। ये होटल एक बार में सिर्फ 50 लोगों को अपनी सेवाएँ देता था, जो अपने आप में इतनी महँगी होती थीं कि उन्हें अफोर्ड करने के लिए महज धनवान होना काफ़ी नहीं था, बल्कि धनकुबेर होना होता था। वाल के पिता चार्ल्स ट्रेवर्स ने उनके लिए इस होटल का चयन किया था। जैसा कि डॉक्टरों ने सुझाया था कि क्रिस को चैन, सुकून, आराम और किसी छोटे बच्चे जैसी देखभाल और प्यार दुलार की ज़रूरत है, उसे देखते हुए ट्रेवर्स ने ही वाल से कहा था कि यह होटल उन लोगों के ठहरने के लिहाज से मुफीद है। फिर उसी ने हर चीज़ की व्यवस्था भी की थी। होटल का बिल सीधे उसे अरसाल किया जाना था। यहाँ तक कि प्रवास के दौरान अगर उन लोगों को कहीं आने जाने की ज़रूरत होती तो उसने उन लोगों के लिए एक मर्सिडीज कन्वर्टिबल भी देकर रखी थी। जहाँ तक वाल की बात थी तो वह अपेक्षाकृत किसी सस्ते होटल में ठहरना पसंद करती, क्योंकि वह जानती थी कि उसका पिता इस बात से काफी चिड़चिड़ाता था कि क्रिस अब अपनी बीवी को उस शानो शौकत और रुतबे के साथ नहीं रख सकता था जिस रुतबे और शानो शौकत से एक धनकुबेर की बेटी को रखा जाना चाहिए था। बहरहाल इस होटल में आकर वाल अपने संकोच को किसी हद तक भुला चुकी थी और इस बात से खुश थी कि उसके पिता ने उनके यहाँ रहने का इंतजाम किया था। उनका पहला हफ्ता बगैर किसी खास घटना के गुजर गया था। धीरे धीरे वह भी अब इस सच को स्वीकार करना सीख चुकी थी कि क्रिस ने अब किसी भी मामले में रुचि लेने की क्षमता खो दी है। यह कि अब वह सिर्फ गुनगुनी धूप में बैठकर कुछ पढ़ने या फिर इधर-उधर की बेमानी सी बातें करने जिनका उनकी अपनी जाती जिंदगी से कोई लेना देना नहीं था में ही खुश और संतुष्ट था। यह कि अब उनके अपने अलग-अलग बिस्तर थे और क्रिस में अब उसके साथ और पास की कोई ख्वाहिश बाकी न रही थी। कभी कभार ये सब बातें उसके भीतर एक अजीब से खालीपन को जन्म देने लगती थीं। लेकिन ये सब बातें ऐसी थीं जिन्हें वह झटक देती थी और उस खालीपन से उबर भी जाती थी। पहले फल जब वे यहाँ पहुँचे थे तो वह क्रिस को हमेशा अपनी नज़र के साये में रखती थी। हालाँकि यह काम कोई उतना दुश्वार भी नहीं था। होटल की स्थिति ही ऐसी थी कि दूर दूर तक पसरे रेतीले मैदान में मीलों दूर तक देखा जा सकता था।
और दूसरी बात यह भी थी कि पास के नज़दीकी शहर में भी बगैर कार पर जाए पहुँचने का कोई रास्ता न था। वह कार की चाबी हमेशा अपने पर्स में रखती थी ताकि वह क्रिस की पहुँच से दूर रहे। लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते गए और उसने देखा कि क्रिस सिर्फ बैठकर धूप का आनंद उठाने और पढ़ने में ही संतुष्ट है तो उसे अब जाकर एहसास हुआ कि शायद उसकी ओर से वह लापरवाह हो उठी थी। उसे कभी क्रिस को टेरेस पर अकेले नहीं बैठने देना था। जब वह स्वेटर पहन रही थी, यकायक उसे कार की चाबी का ख्याल आया और वह कमरे में उस ओर दौड़ी जहाँ उसका पर्स रखा था। कांपते हाथों से उसने बैग का मुँह खोला और चाबी खोजने लगी, मगर चाबी वहाँ नहीं थी। उसने पर्स का पूरा सामान ड्रेसिंग टेबल पर बिखेर दिया और दोबारा देखा। अब वह मन ही मन खौफ से भरी हुई सोच रही थी कि जब वह नहा रही थी तो क्रिस कमरे में आकर चाबी ले गया था। वह फुर्ती से बालकनी में पहुँची। टेरेस के परले सिरे पर बनी पार्किंग में उस ओर नजर फिराई जहाँ उनकी कार थी। सफेद मर्सिडीज अपनी जगह से गायब थी। वह बेडरूम में वापस लौटी और जल्दी जल्दी अपने बालों में कंघी फिराने लगी। तू खाम खाह में घबरा रही है, वह आ जाएगा अभी, उसने खुद से कहा। वैसे भी अगर उसे घूमने की इच्छा थी तो क्यों न जाए। मैंने उससे कहा था कि साढ़े बारह बजे तक मैं नीचे आऊंगी। अभी तो बारह भी नहीं बजे थे। हो सकता है वह किताब पढ़ते पढ़ते उकता गया हो और थोड़ी देर के लिए कार पर टहलने निकल गया हो। लेकिन वाल जानती थी कि वह खुद को भरमा रही है। क्रिस ने एक्सीडेंट के बाद से ही कार को हाथ लगाने से इनकार कर दिया था और वो खुद ही उसके लिए कार ड्राइव करती थी। आखिर उसने भीतर आने और कार की चाबी लेने से पहले मेरे बाथरूम में जाने का इंतजार क्यों किया? तो क्या कहीं खुला? आतंकित भाव से उसने झपटकर अपना पर्स उठाया और लिफ्ट की ओर भागी। उसने जल्दी से लिफ्ट का कॉल बटन दबाया। कुछ ही क्षणों में लिफ्ट का दरवाजा। गुड मॉर्निंग मैडम, सफेद वर्दी में सजा धजा लिफ्टमैन तत्परता से बोला, लाउंज फ्लोर। हाँ, वाल ने उत्तर दिया और लिफ्ट की पूरी लंबाई में लगे शीशे के सहारे टेक लगाकर खड़ी हो गई। लिफ्ट नीचे पहुँची। दरवाजे खुलते ही वाल तेज चाल से उस आलीशान लॉबी से होती हुई टेरेस की ओर जाते रिवॉल्विंग डोर की ओर बढ़ गई। रिवॉल्विंग डोर से बाहर टेरेस पर आते ही वहाँ मौजूद डोरमैन ने जोरदार सलामी ठोंकी।
वाल ने इधर उधर देखा, लेकिन क्रिस का कोई अतापता नहीं था। वह एक क्षण के लिए हिचकी, फिर अपने स्वर में उभर आई घबराहट को काबू में करते हुए उसने डोरमैन से पूछा, मिस्टर बर्नेट अभी कुछ समय पहले तो यहीं टेरेस पर थे। कहीं चले गए हैं क्या? सवाल पूछकर मन ही मन वह प्रार्थना करने लगी कि उसके सवाल के जवाब में डोरमैन कहे कि मिस्टर बर्नेट टॉयलेट में हैं या कहे कि होटल में ही कहीं गए हैं। लेकिन डोरमैन ने उसे बताया कि मिस्टर बर्नेट कार पर निकले थे और मियामी की ओर गए थे। यही कोई दस मिनट पहले ही निकले हैं। उसने आगे बताया। Thank you. वाल ने आहिस्ता से कहा और टेरेस के उस कोने की ओर बढ़ गई जहाँ कुछ देर पहले क्रिस बैठा किताब पढ़ रहा था। वहाँ पहुंचकर वह वहाँ पड़ी लाउंडिंग चेयर पर बैठ गई और झुककर फर्श से किताब उठा ली। उसने अपने पर्स में से एक धूप वाला चश्मा निकाला और आँखों पर चढ़ा लिया। तभी एक वेटर आकर चुपचाप उसकी मेज पर एक ड्राई मार्टीनी रख गया। होटल की सेवाओं का एक अंग यह भी था कि ग्राहक से बगैर पूछे उसकी जरूरत को समझा जाए। हालाँकि यह सब अतिरिक्त बातें कभी खिजलाहट सी भर देती थीं, लेकिन इस समय वाल को एक ड्रिंक की सख्त जरूरत थी। मिस्टर बर्नेट के लिए टोमाटो जूस लाओ मैडम, वेटर ने आकर पूछा। शायद हाँ, वाल ने बगैर उसकी ओर देखे जवाब दिया, लेकिन अभी वे जरा बाहर गए हैं। वेटर चला गया और वाल ने गिलास उठाकर चुस्की ली। वह उसी तरह बैठी समुद्र और दूर दूर तक बिखरी रेत को देखती रही। उसे अपने दिल की धड़कनों की रफ्तार का एहसास हो रहा था और अज्ञात आशंका किसी गोले की तरह उसके सीने में आकर उथल पुथल मचा रही थी। उसने अपनी घड़ी की ओर देखा। सवा बारह बज चुके थे। उसे साढ़े बारह बजे तक कुछ नहीं करना चाहिए, उसने खुद से कहा, क्योंकि ये वह समय था जिसके बारे में उसने क्रिस से कहा था कि वह नीचे उसके पास आएगी। उतावलेपन के चलते अगर वह कुछ ऐसा वैसा कर बैठी और सही समय पर क्रिस आ जाए तो उसे यूँ घबराई देखकर पता नहीं उस पर क्या बीत जाए। डॉक्टर ने पहले ही उसे चेताया हुआ था कि उसे क्रिस पर भरोसा दिखाना था। तो ठीक है, दिखाते हैं भरोसा, उसने सोचा।
वह इंतजार करती वैसे ही बैठी रही। हर आने वाली कार की आवाज पर उसका शरीर तन जाता था और वह उत्सुकता से उस लंबे ड्राइव वे की ओर ताकने लगती थी जो सीधे होटल के मुख्य द्वार पर पहुंचकर खत्म होता था। लोग अब दोपहर के भोजन के लिए वापस लौट रहे थे और डोरमैन उन्हें सलामी ठोकने या उनकी कार का दरवाज़ा खोलने में व्यस्त था। उस ओर आने वाली कोई भी कार सफ़ेद मर्सिडीज न निकली। साढ़े बारह बजे तक वह अपना गिलास खाली कर चुकी थी। उसने ओलिवर ट्विस्ट की प्रति इतनी सख्ती से हाथों में भींच रखी थी कि अब उसकी उंगलियाँ दुखने लगी थीं। मैं अब केवल दस मिनट और इंतजार करूँगी, उसने मन ही मन कहा, फिर कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा। मगर क्या? वेटर दोबारा उसकी ओर आया। उसकी ट्रे में एक और मार्टीनी थी, तन्हा, मगर ठंडी और अपनी जरूरत का एहसास करवाती हुई। शायद मैडम को और जरूरत है, सफेद वर्दीधारी वेटर ने सावधानी पूर्वक पूछा। वह कभी भी लंच से पहले एक से ज्यादा ड्राई मार्टीनी नहीं लेती थी। लेकिन वेटर को शायद एहसास हो गया था कि उसे एक और ड्रिंक की जरूरत है। ये भी होटल द्वारा मुहैया करवाई जा रही आला दर्जे की सेवाओं का एक और नमूना था। क्या? ओह हाँ। हाँ, thank you. वाल ने जवाब दिया। अगले ही क्षण एक नई मार्टीनी का गिलास उसकी मेज पर आ चुका था और खाली गिलास लेकर वेटर सिर नवाकर जा भी चुका था। वाल ने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह फिराई, फिर गिलास उठाकर एक छोटा सा घूंट भरा और गिलास वापस मेज पर टिका दिया। शायद वह नहीं आने वाला, उसने सोचा। हे भगवान, अब मैं क्या करूं? डैडी ने भी कहा था कि वह पांच बजे से पहले नहीं मिलने वाले। अगर पता होता कि कहाँ होंगे तो मैं नहीं नहीं उनसे नहीं बताऊंगी। उन्हें तभी बताना सही जब कोई दूसरा रास्ता न हो। तो भला अब कौन? डॉक्टर गुस्ताव? शायद हाँ, उन्हें ही फोन करना सही होगा। लेकिन वो कर भी क्या लेंगे? उनसे ये उम्मीद करना तो कतई बेमानी है कि वे क्रिस को ढूंढते इधर-उधर धक्के खाते फिरेंगे। फिर कौन? पुलिस? वे जरूर उसे ढूंढ सकते हैं। लेकिन फिर अगर उन्हें क्रिस की असलियत पता चली तो फिर मीडिया वाले उसके गायब होने को लेकर वो होहल्ला मचाएंगे कि तौबा भली। और तब नहीं नहीं मैं ऐसी कोई बेहूदी पब्लिसिटी नहीं चाहती।
उसके दिमाग में तर्क वितर्क के अंधड़ चलने लगे। ये सब सोचते विचारते उसने फिर अपनी घड़ी देखी। बारह बजकर पैंतालीस मिनट हो भी चुके थे। उसे एक कार की आवाज़ सुनाई दी। उसने गर्दन उठाकर उस ओर देखा। एक रोल्स रॉयस होटल के प्रवेश द्वार से भीतर आई। उसमें से एक मोटी सी औरत उतरी जिसने एक छुई मुई सा कुत्ता गोद में उठा रखा था। वह धीरे धीरे बड़ी मेहनत से सीढ़ियां चढ़ती हुई टेरेस की ओर बढ़ गई। वह भी बस आता ही होगा। वाल ने अपने आप को दिलासा जैसी दी, मुझे घबराना नहीं चाहिए। मुझे भरोसा रखना चाहिए। मैं एक बजे तक इंतजार करूंगी। फिर उसके बाद मुझे कुछ न कुछ तो करना ही होगा। एक बजने से कुछ ही मिनटों पहले उसने जीन डुलक को देखा। जीन डुलक होटल का फ्रेंच मैनेजर था जो दिखने में न केवल खूबसूरत था बल्कि फ्रेंच लोगों के उन खास तहजीब को अब के सभी तौर तरीकों का नमूना था जिसके लिए वे विख्यात थे। उस वक्त वह उसी ओर आ रहा था और बीच बीच में हर मेज के पास रुक रुक कर वहां मौजूद मेहमानों से बातचीत भी कर रहा था। वाल उसके आने का इंतजार करने लगी। एक बजने में बस चंद मिनट बाकी थे जब वह वाल की मेज पर पहुंचा। है। मदाम बर्नेट अकेले ही? उसने मुस्कुराते हुए कहा, मगर यह तो बड़ी गलत बात। फिर वह रुक गया और गहरी नजरों ने उसने वाल के सफेद पड़े निचुड़े से चेहरे का जायजा लिया। शायद किसी मदद की दरकार हो मदाम, कुछ कर सकता हूं क्या मैं? हाँ शायद, वाल अस्थिर स्वर में बोली, बैठिए। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। यहाँ मौजूद लोगों के पास सिर्फ ताक झांक और बातें बनाने के सिवाय फिलहाल दूसरा कोई और काम नहीं। कृपया कुछ देर में मेरे ऑफिस में आइए। उसने मुस्कुराकर जवाब दिया, आपकी कोई भी परेशानी मेरी परेशानी है। आइए देखता हूं कि क्या मदद हो सकती है। उसने सिर नवाया और तेज कदमों से आगे बढ़ गया। अपने बेसब्रेपन पर सप्रयास काबू करती वाल ने किसी तरह इंतजार का एक लंबा वक्फा गुजारा। जब आसपास के लोग अपनी अपनी मेजों से उठकर रेस्टोरेंट की ओर जाने लगे तो वह भी उठी और अपनी चाल में किसी भी प्रकार की अधीरता न पैदा करती हुई ऑफिस की ओर बढ़ी। ऑफिस रिसेप्शन डेस्क के ठीक पीछे था। काउंटर के पास से गुजरते समय काउंटर पर मौजूद क्लर्क ने सिर नवाकर उसका अभिवादन किया और फौरन ही कहा, कृपया सीधी चली जाइए मिसेस बर्नेट। मिस्टर डुलक आप ही का इंतजार कर रहे।
हैं। वह एक खूब बड़े से कमरे में पहुँची। कमरे में मौजूद सभी खिड़कियों का रुख बे की ओर ही था। कमरा काफी शानदार था। एक ओर कई सारे फूलदान मौजूद थे जिसमें तरह तरह के भीनी खुशबू वाले फूल सजे थे। वहां मौजूद फर्नीचर भी शानदार था और उसी की एक खूबसूरत नग छोटी सी डेस्क के पीछे डुलक बैठा हुआ था। वाल को देखते ही वह तत्परता से उठा और डेस्क के सामने पड़ी एक कुर्सी की ओर इशारा करते हुए बोला, बैठिए मदाम। अब हम इत्मीनान से आपकी समस्या पर चर्चा कर सकते हैं। अगर मेरा अंदाजा सही है तो क्या मिस्टर बर्नेट को लेकर कोई समस्या है? वाल बैठ गई। यकायक उसके भीतर से रुलाई उमड़ी, लेकिन बड़ी मेहनत से उसने ऐसी किसी कोशिश पर काबू किया। डुलक खिड़की के पास चला गया। वहां उसने कुछ क्षणों तक ठहरकर वाल को संयत होने का पर्याप्त समय दिया। मैंने अपनी खुद की जिंदगी में भी काफी दुश्वारियों का सामना किया है, लेकिन आज जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूँ तो पाता हूँ कि मैंने हमेशा उन दुश्वारियों का कोई न कोई माकूल हल जरूर निकाला था, पाया था। मिस्टर बर्नेट कार लेकर कहीं चले गए हैं और आप उन्हें लेकर काफी फिक्रमंद हैं। यही समस्या है न? डुलक ने खिड़की से बाहर की ओर देखते हुए कहा। तब तो आपको मेरे पति के बारे में अच्छी तरह से पता ही होगा। मैं अपने होटल में ठहरने वाले हर व्यक्ति के बारे में जानता हूँ, वरना फिर मैं उनका ख्याल कैसे रख सकूंगा? वो वो कहीं चला गया है और उसे लेकर मुझे बहुत डर लग रहा है। तकरीबन एक घंटे से उसका कोई अता-पता नहीं है। डुलक ने कुछ सोचने के भाव से सिर हिलाया और डेस्क के पास आकर बोला, यह तो अच्छा खासा समय हो गया। तब तो हमें पुलिस की सहायता लेनी होगी। वाल के चेहरे पर हिचकिचाहट के भाव उभरे, लेकिन डुलक ने हाथ उठाकर उसे कुछ कहने से रोक दिया। बोला, किसी भी तरह की अनचाही पब्लिसिटी को लेकर आप चिंतित न हो। भरोसा रखें, मैं ऐसा कुछ नहीं होने दूंगा। अगर आप इजाजत देंगी तो मैं सब कुछ देख लूंगा। पुलिस चीफ कैप्टन टेरेल मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। वह हालात की नज़ाकत को जरूर समझेगा और मामले में पूरी सावधानी और बुद्धिमत्तापूर्वक एक्शन लेगा। यकीन रखें, वो न केवल मिस्टर बर्नेट को ढूंढ निकालेगा, बल्कि हमारे अलावा किसी दूसरे को इस बात की भनक तक न लगेगी।
वाल ने एक लंबी गहरी सांस खींची, फिर बोली, शुक्रिया। जरूर, मैं ये अब आप पर छोड़ती हूँ। मैं तहे दिल से आपकी शुक्रगुजार हूँ। जो कुछ भी मुमकिन हो सकेगा वो सब किया जाएगा। दुलक ने कहा, अब आप अपने स्वीट में जाकर आराम करें, मैं कुछ खाने को भिजवाता हूँ। वाल ने इनकार करने के लिए मुंह खोला ही था कि डुलके मुस्कुराते हुए बोला, बस कुछ हल्का फुल्का सा ही सही, मगर खाना जरूर होगा। वह वाल के साथ दरवाजे तक उसे छोड़ने आया और बोला, आधे घंटे के भीतर ही कैप्टन टेरेल आपके सामने होगा। ऑडियोबुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। कैप्टन टेरेल अधपके बालों वाला खूब लंबा चौड़ा व्यक्ति था। उसका चेहरा भरा भरा और भारी सा था, जिसके कारण बाहर की ओर उभरे हुए जबड़े चेहरे को चौकोर सा आकार देते से लगते थे। उसकी आंखें मटमैले रंग की थीं। उसके मातहत उसे बहुत पसंद करते थे, जबकि मियामी शहर का जरायम पेशा वर्ग उससे खौफ खाता था। उस समय वह एक आराम कुर्सी पर बैठा हुआ था जो उसके भारी शरीर के कारण अब टूटी तब टूटी जैसी हालत में पहुंची पड़ी थी। वाल उसके सामने घुटनों के बीच अपने हाथ दबाए परेशान सी बैठी थी। टेरेल के चेहरे पर गंभीर भाव थे और उसकी निगाहें वाल पर जमी थीं। दुलक ने मुझे बताया, मिसेस बर्नेट, उसने कहा। उस समय उसके स्वर में उसके स्वभाव के विपरीत अतिरिक्त नरमी थी। मैंने पहले ही आपके पति और कार का डिस्क्रिप्शन फ्लैश करवा दिया है। मुझे पूरा भरोसा है कि अगले एक घंटे के भीतर मेरा कोई न कोई बंदा उनका पता लगा लेगा, इसलिए चिंता करने जैसी कोई बात नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया, वाल बोली। और वो अखबार वाले? आप उनकी बिल्कुल ही चिंता न करें। मुझे इन जैसे लोगों से बखूबी निपटना आता है। टेरेल ने कहा, दुलक ने बताया कि आपके पति की तबीयत भी कुछ ठीक नहीं। हालांकि उसने मुझे विस्तार से कुछ नहीं बताया। अगर ऐतराज न हो तो ऐसी क्या दिक्कत थी उन्हें?
बोली, क्यों क्यों नहीं? अगर आपको लगता है कि ये जानना ज़रूरी है तो ज़रूर वाल। उनको हुआ क्या है आखिर? कोई दो बरस पहले उसका एक कार एक्सीडेंट हुआ था। उस वक्त उसके सिर में काफ़ी गंभीर चोटें आई थीं। पाँच महीने तक तो वह कोमा में ही पड़ा रहा था। एक्सीडेंट से पहले तक वह काफ़ी बुद्धिमान और समझदार इंसान था और मेरे पिता के साथ ही काम करता था। लेकिन जब वह कोमा से बाहर आया तो तो। अगर मैं अपने पिता की ज़ुबान में कहूँ तो एक ज़ोंबी मेरा मतलब चलती फिरती लाश जैसा बन चुका था। वाल ये कहकर चुप हो गई और आँखों में उतर आई नमी को बाहर आने से रोकने के लिए खिड़की से बाहर देखने लगी। उसे महीनों सैनिटोरियम में रहना पड़ा था। लेकिन कोई फ़ायदा न हुआ। जिस्मानी तौर पर उसके साथ कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन न जाने क्यों यकायक उसका हर चीज़ में इंटरेस्ट खत्म हो गया। यहाँ तक कि मुझमें भी। उसे तकरीबन 18 महीनों तक सैनिटोरियम में रहना पड़ा था। न ही उसकी हालत बेहतर हुई, न ही बदतर हुई। तब मैंने सोचा कि मैं उसे वहाँ ऐसे नहीं छोड़ सकती थी। इसलिए डैडी की मर्ज़ी के खिलाफ जाकर मैंने इस बात पर ज़ोर दिया कि क्यों न उसे सैनिटोरियम के घुटन भरे माहौल से निकालकर एक नॉर्मल लाइफ दी जाए। शायद इससे उसको कोई फ़ायदा होता। डॉक्टर लोग यह बात मान गए। इसलिए मैं उसे यहाँ ले आई। और उसमें कुछ सुधार दिखने भी लगे थे। कैसे सुधार? मतलब किन मामलों में? टेरेल ने पूछा। यहाँ आने के बाद वो दो एक चीजों में दिलचस्पी लेने लगा था। जबकि आने से पहले वह सिर्फ़ एक जगह बगैर हिले-डुले चुपचाप बैठा, ऊपर आसमान में घंटों ताकता रहता था। यहाँ आकर उसे ओलिवर ट्विस्ट की एक प्रति मिल गई और उसने उसे पढ़ना शुरू कर दिया। फिर उसने मुझसे एक दिन डिकेंस की सारी किताबें दिलवाने को कहा, जो मैंने फौरन ही उसे दिलवा दी थीं। वह डिकेंस को उसकी पहली किताब से पढ़ना चाहता था। इसके अलावा उसने यहाँ के लोगों में भी दिलचस्पी लेना शुरू किया था और गाहे गाहे उनके बारे में मुझसे ज़िक्र छेड़ने लगा था। और आप में? वाल ने असहाय भाव से अपने हाथ झटके, बिल्कुल भी नहीं। सुना है उसने डॉक्टर गुस्ताव से भी मशवरा लिया था। टेरेल ने एक क्षण के विराम के बाद कहा, उसकी उसे क्या ज़रूरत पड़ गई?
पिछले दो सालों से वह निरंतर डॉक्टरों की ही निगरानी में रहा है। उसे अपने आप पर तनिक भी भरोसा न था। डॉक्टर के बगैर वह अपने आप को बेहद लाचार महसूस करता था। मैं डॉक्टर गुस्ताव को अच्छी तरह जानता हूँ। टेरेल बोला, अच्छा इंसान है। आपके पति के बारे में उसकी क्या राय थी? राय? बस उन्होंने इतना ही कहा था कि उसमें सुधार के कुछ लक्षण दिख तो रहे हैं, मगर पूरी तरह ठीक होने में अभी एक लंबा अरसा जाने वाला है। उन्होंने इस बात का कोई अंदेशा जाहिर नहीं किया था कि आपके पति कभी इस तरह कहीं अचानक जा भी सकते हैं। बिल्कुल नहीं। क्या आपके पति को सैनिटोरियम से बाहर आने के बाद कार चलाने में कोई दिक्कत नहीं थी? बस यही बात तो मुझे खाए जा रही है। एक्सीडेंट के बाद से ही उसने कार को हाथ तक नहीं लगाया था। मेरा मतलब आज से पहले तक। मैं ही हमेशा ड्राइविंग करती थी। इस बात पर टेरेल कुछ क्षणों के लिए चुप होकर सोच विचार करने लगा। फिर वह उठ खड़ा हुआ। बोला, ठीक है, जैसे ही वो हमें मिलते हैं, हम आपको सूचित करेंगे। बेहतर होगा कि अगर आप खुद ही हेडक्वार्टर आकर उसे अपने साथ यहाँ लेकर आएं। मेरे ख्याल से डॉक्टर गुस्ताव को भी खबर कर देनी चाहिए। मैं देख लूंगा। आप आराम करिए। उन्हें खोजने में कोई बहुत ज्यादा समय नहीं लगने वाला। मैंने मियामी शहर से बाहर जाने वाले सारे हाईवेज पर अपने आदमी लगा दिए हैं। जब टेरेल चला गया, बाल खिड़की के पास बैठ गई ताकि नीचे गेट और पार्किंग पर निगाह रख सके। उसका लंबा इंतजार शुरू हो गया था। सार्जेंट जो बीगलर ने अपनी छोटी छोटी एवं मोटी सी उंगलियां अपने छोटे छोटे बालों में फिराईं। उसके झाइयों भरे चेहरे पर उस वक्त काफी गंभीर भाव थे। वह एक बड़े से कमरे में एक खस्ताहाल सी डेस्क के पीछे बैठा था। कमरे में उस जैसी तमाम डेस्कें मौजूद थीं जिसके पीछे तमाम वर्दीधारी पुलिस वाले बैठे काम कर रहे थे। कोई सामने फैले कागजों के पुलिंदे में सिर खपा रहा था, कोई टेलीफोन पर बतिया रहा था, तो कोई सामने रखे नोटपैड पर कुछ लिख रहा था।
बीगलर एक मामूली सी जेवरात की डकैती संबंधी रिपोर्ट पढ़ रहा था। वह सीनियर सार्जेंट था और अपनी उस हैसियत में टेरेल का दाहिना हाथ था। अड़तीस वर्ष की उम्र हो जाने के बावजूद वह अभी तक अविवाहित ही था। कॉफी एवं सिगरेट का हद दर्जे का शौकीन था एवं अपने चीफ की निगाह में उसकी बरसों की नौकरी में अब तक के सर्वश्रेष्ठ सार्जेंट के तौर पर उसकी कद्र और कीमत थी। टेलीफोन की घंटी बजी और उसने अपना भारी भरकम हाथ रिसीवर पर रखा, उठाया, कान से लगाया और गुर्राया, कौन? बीगलर बोल रहा हूँ। चीफ अभी अभी अपने ऑफिस में आए हैं। डेस्क सार्जेंट की आवाज आई। अरेर ने अप्रिय भाव से मुंह बनाया, फाइल को सामने पड़ी ट्रे में पटका और भारी कदमों से टेरेल के ऑफिस की ओर चल पड़ा। जब वह टेरेल के ऑफिस में पहुंचा तो टेरेल अपने लिए मग में कॉफी उड़ेल रहा था। उसे वहां पहुंचता देखकर टेरेल ने अपनी डेस्क की दराज से एक दूसरा मग बरामद किया और उसे भी भर दिया। भीतर आओ जोई। बर्नेट के मामले की कोई खबर? बीगलर ने दरवाजा बंद किया और आकर टेरेल की डेस्क के सामने पड़ी स्टूलनुमा कुर्सी पर बैठ गया। टाइम्स कॉफी का मग हाथ में लेते हुए वह बोला, अभी तक तो नहीं। हर गश्ती कार को अलर्ट कर दिया गया है। लेकिन इस मामले में इतनी दिलचस्पी की वजह? टेरेल निरंतर इस्तेमाल से तकरीबन काले से पड़ चुके पाइप में तंबाकू भरने लगा। भाई, बड़े लोग, वो छोकरा चार्ल्स ट्रेवर्स का दामाद है। किसका? चार्ल्स ट्रेवर्स का। और अगर तुम्हें नहीं पता है कि वो कौन है तो अब जान लो कि वह वो है जिसने न्यूयॉर्क पैलेस होटल बनवाया है, खाड़ी पर पुल बनवाया है, हवाना में एक बांध बनवाया है और भी न जाने इस जैसी क्या क्या चीजें। आर ने कॉफी का एक घूंट भरा, फिर एक सिगरेट सुलगा ली। तो तो क्या हमें उस छोकरे को ढूंढना है? लेकिन एक फच्चर है। फंचर? कैसा फंचर? टेरेल ने ठहरकर अपने पाइप से एक जोरदार कश लिया, फिर बोला, उसका दिमाग हिला हुआ है, मेंटल केस है। उसकी बीवी से मिलकर यहां वापस लौटते समय रास्ते में मैं डॉक्टर गुस्ताव के यहां गया था। डॉक्टर गुस्ताव उसे जानता है।
इस छोकरे को एक कार एक्सीडेंट के दौरान सिर में गंभीर चोटें आई थीं। डॉक्टर गुस्ताव का कहना है कि चोटों से उसके दिमाग का एक हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया है। समय के साथ वह हिस्सा ठीक तो हो जाएगा, लेकिन इस बीच अपने किए गए किसी भी काम के लिए वह छोकरा जिम्मेदार नहीं होगा। उसने पिछले दो सालों से कार नहीं चलाई है और इस समय वह मर्सिडीज लिए घूम रहा है। उस जैसा मर्सिडीज लिए फिरता शख्स न केवल खुद का नुकसान कर सकता है, बल्कि औरों के लिए भी दुश्वारियाँ पैदा कर सकता है। तो मुझसे क्या चाहते हो? बीगलर ने कॉफी खत्म करके मग डेस्क के सिरे पर टिकाते हुए पूछा, लोगों को फिर से फोन करूँ? मेरे ख्याल से हाँ। उनसे कहो कि ये बहुत जरूरी काम है। मैं चाहता हूँ कि हमें जल्द से जल्द इस आदमी की खोज खबर लगे। पहली कॉल किए दो घंटे से भी ऊपर हो चुके हैं। एक सफेद मर्सिडीज कन्वर्टेबल को तलाश करने में इतना समय तो नहीं लगना चाहिए। हो सकता है वह कच्चे रास्तों पर कहीं फिर रहा हो। बीगलर उठते हुए बोला, उसने क्या किया, क्या नहीं किया, मुझे उससे कोई मतलब नहीं। बस उसे जल्द से जल्द तलाश करो। बीगलर ने सहमति में सिर हिलाया और वहां से निकलकर ऑपरेशंस रूम में आ गया। उसने एक डेस्क पर आसन जमाया, माइक्रोफोन उठाया और सभी पेट्रोल कारों को निर्देश जारी करने लगा। अभी वह निर्देश जारी कर ही रहा था, एक अफसर भीतर आया और उसके कंधे को टहोका। हैरी की कॉल आई है सार्जेंट, उसे मर्सिडीज मिल गई है। बीगलर ने माइक वापस रख दिया और बोला, सभी लोगों को खबर कर दो। इतना कहकर वह एक दूसरी डेस्क पर आ गया और वहां रखे फोन का रिसीवर उठाकर कान से लगा लिया। हैरी जी सार्जेंट वर्टिकल बार मुझे कार मिल गई है। सफेद रंग, लाइसेंस नंबर तैंतीस हजार पाँच सौ सड़सठ जो कि न्यूयॉर्क में रजिस्टर्ड है। ओल्ड डिक्सी हाईवे पर परली तरफ का टायर फटा हुआ है। सामने की ओर का फेंडर भी पिचक गया है। सड़क पर पहियों के घिसटने के निशान हैं। कार एक पेड़ से जाकर टकराई थी। जरूर बहुत तेज रफ्तार से जा रही थी। बीगलर ने अपनी नाक के सिरे को उंगलियों से मसला और ड्राइवर, कार में कोई नहीं है सर। होल्ड करो, बीगलर ने कहा और और कुर्सी पर बैठे बैठे घूम गया। जैक, ओल्ड डिक्सी हाईवे के करीब हमारी कितनी गाड़ियां हैं?
तीन। पुलिसकर्मी जो सभी पेट्रोल कारों का हिसाब किताब रखता था, ने बताया, दो तो बीस मील के दायरे में हैं और तीसरी दस मील के दायरे के भीतर ही है। उनसे बोलो कि वे फौरन हैरी के पास पहुंचे। उसे मदद की जरूरत होगी। कहकर बीगलर वापस फोन पर हैरी से मुखातिब हुआ, तीन कारें पहुंच रही हैं। मैं पूरे इलाके की सघन छानबीन चाहता हूं। ड्राइवर अभी बहुत दूर नहीं निकल पाया होगा। तुम जहां हो वहीं ठहरो। बड़ अभी तुम्हें उस आदमी का हुलिया बताए देता है। उसने आवाज देकर एक अफसर को बुलाया और हाथ में थमा रिसीवर उसे देकर तेज कदमों से टेरेल के ऑफिस की ओर बढ़ चला। Asterisk asterisk asterisk. बाद दोपहर तीन बजकर बीस मिनट पर भी वाल अभी तक खिड़की के पास बैठी इंतजार कर रही थी। सारे अरसे वह खुद को यही दिलासा देती रही थी कि वह खुद कुछ नहीं कर सकती थी और कि जब तक पुलिस क्रिस को तलाश नहीं कर लेती थी, उसे सब और हौसले से काम लेना चाहिए था। लेकिन फिर जैसे जैसे वक्त बीतता गया था, उसकी व्यग्रता बढ़ती गई थी। यह तन्हा इंतजार उसकी रगरग को जैसे तोड़तामथता सा लग रहा था। वह मन ही मन कई बार इस सवाल से दो चार हो चुकी थी कि क्या क्रिस एक बार फिर किसी कार हादसे का शिकार हो गया था और क्या क्या इस बार वह वह मर चुका था। यकायक टेलीफोन की घंटी बजी। एक क्षण के लिए उसने उस यंत्र को घूर कर देखा, फिर उठकर खड़ी हुई और लगभग दौड़ती हुई उस तक पहुंची और रिसीवर उठा लिया। मिसेस बर्नेट, मैं कैप्टन टेरेल बोल रहा हूं। वो मिला? अभी तक तो नहीं, लेकिन हमें उनकी कार मिल गई है, टेरेल ने बताया। कार ओल्ड डिक्सी हाईवे पर पाई गई है। आजकल वह रास्ता आम इस्तेमाल नहीं होता है। उनकी कार का पहिया फट गया था और कार एक पेड़ से जाकर टकराई थी। मालूम पड़ता है कि आपके पति ने कार को वहीं छोड़ दिया था और पैदल ही निकल पड़े थे। हमारी चार गश्ती गाड़ियां वहां पहुंच चुकी हैं और हमारे लोग सरगर्मी से पूरे इलाके को छान रहे हैं। बड़ा उबड़-खाबड़ सा इलाका है। ढेरों झाड़ झंखाड़, पौधों के झुरमुट, टूटी फूटी काम में न आने लायक इमारतें वहां हर जगह हैं। मुझे लगता है कि वे शायद आराम करने की नीयत से ऐसी ही किसी उजाड़ जगह पर चले गए हैं। मैंने सोचा कि आपको बता दूं कि इस सिलसिले में हमने अभी तक क्या कुछ किया है। आप बिल्कुल चिंता न करें, हम जल्दी ही उन्हें भी ढूंढ निकालेंगे।
लेकिन वो घायल भी हो सकता है और मुझे नहीं लगता। पेड़ से टक्कर इतनी भी जोरदार न थी कि ऐसा कुछ हुआ हो। केवल एक फेंडर ही पिचका है। शायद यकायक हुए इस हादसे से वे बदहवास हो उठे हों और अब कहीं ठहरकर आराम कर रहे हों। शायद मुझे भी वहां होना चाहिए। मैं टैक्सी कर लेती हूं और से आपके लिए यही बेहतर है कि जहां हैं वहीं रहें, मिसेस बर्नेट टेरेल ने दृढ़ता कहा, उस सूरत में हमें यह तो पता रहेगा कि आप कहाँ हैं। जैसे ही वो हमें मिलते हैं, मैं आपको कॉल करूंगा। ठीक है फिर, शुक्रिया। जी, बेहतर। बाल के स्वर में उभर आई मायूसी को मन ही मन महसूस करके कुछ शर्मिंदगी के भाव से उसने कहा, बहुत ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। उसने फोन रख दिया। वाल ने फोन रखा और खिड़की के पास आकर दूर दूर तक पसरे समुंदर को फिर देखने लगी। वहां खूब सारे लोग थे। कुछ धूप में बैठे सूरज की तपिश का आनंद उठा रहे थे तो कुछ लोग समंदर में तैराकी के मजे ले रहे थे। काफी खुशी भरा नजारा था, लेकिन वाल के मन में ऐसा कोई भाव नहीं था। जब पांच बजे तक भी कोई फोन न आया तो वह बेचैन होने लगी। उसने बीस मिनट के करीब और इंतजार किया, फिर अपनी बेचैनी से त्रस्त होकर उसने फोन उठाया और अपने पिता के न्यूयॉर्क स्थित कार्यालय में फोन लगा दिया। अपने बचपन से ही वाल के संबंध अपने पिता से काफी दोस्ताना रहे थे। एक तरह से वह उस इंतहाई कामयाब और खूबसूरत शख्स की पूजा सी करती थी। उसके मन में हमेशा से यह यकीन था कि उसकी ऐसी कोई दुश्वारी नहीं थी जिसका जिक्र किए जाने पर उसके पिता के पास कोई न कोई माकूल हल न हो। लेकिन फिर भी वह बहुत ही ज़रूरी मसलों पर उनसे किसी किस्म की मदद की गुहार लगाती थी। मगर जब भी उसने ऐसा किया था तो पाया था कि उसके पिता ने अपने सभी कामों को छोड़कर पूरी शिद्दत से उसकी दुश्वारी को हल किया था। इसीलिए वह जानती समझती थी कि क्यों वह क्रिस को लेकर इतना उतावलापन दिखाता था, क्योंकि क्रिस ने ही उसके सामने ऐसी दुश्वारी खड़ी की थी जिसमें उसे मुंह की खानी पड़ी थी। वाल की अब तक की ऐसी समस्या जिसका कोई हल वह अब तक न ढूंढ सका था।
कोई दस मिनट के इंतजार के बाद वाल की बात पिता के ऑफिस में हो पाई और उधर से उनकी सेक्रेटरी ने बताया कि वह अब भी एक मीटिंग में था। मैं वैलेरी बर्नेट बोल रही हूँ। कृपया डैडी को तुरंत बताइए कि मैं फौरन उनसे बात करना चाहती हैं। ज़रूर। मिसेस बर्नेट, कृपया थोड़ी देर के लिए होल्ड कीजिए। बस कुछ ही देर की बात है। मैं अभी संदेशा भिजवाती हूँ। इतने लंबे और बेचैनी भरे घंटों के सामने कुछ ही देर की क्या कीमत? वाल ने सोचा और बोली, ठीक है। पाँच मिनट से भी कम समय में दूसरी ओर से उसके पिता का स्वर आया, वाल। डैडी। वह चला गया। मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है। आपसे बात करने के बाद जब मैंने खिड़की से बाहर देखा था तो वह वहां नहीं था। कहीं चला गया था। कार भी ले गया है क्या? उसने एक गहरी सांस भरी। उसके पिता का स्वर शांत एवं सधा हुआ था। हालांकि वह उम्मीद कर रही थी कि यह सब सुनकर वह गुस्से से फट पड़ेगा और कहेगा कि मैंने पहले ही चेताया था, लेकिन उस समय पिता द्वारा किए गए उस सीधे और सरल से सवाल ने उसे बड़ी राहत पहुंचाई। हाँ, अभी वह पिछले पांच घंटों से लापता है। दुलक से बात की। हाँ, और उसने यहाँ के पुलिस चीफ को भी सूचना देकर बुलवाया था। पुलिस को मर्सिडीज तो मिल गई है, मगर उसका कोई अतापता नहीं। ढूंढ तो रहे हैं न? हाँ, शायद, पक्का नहीं कह सकती। कॉल होल्ड पर डालो और तुरंत पुलिस को फोन करो। अभी क्या स्थिति है, मुझे जानना है। हाँ डैडी, करती हूँ, लेकिन क्या आपको लगता है कि वाल, जो कहा है पहले उतना करो, समय मत गंवाओ। उसने ऑपरेटर को बोलकर न्यूयॉर्क की कॉल को होल्ड पर डलवाया और टेरेल को फोन लगवाया। कुछ पता चला? जैसे ही उसने फोन पर टेरेल का स्वर सुना, उसने पूछा, मेरे डैडी। तैंतीस। अभी तक तो कुछ पता नहीं चला है, मिसेस बर्नेट। वाल को टेरेल के स्वर में चिंता का पुट महसूस हुआ। वह कह रहा था, तलाश जारी है।
मैं आठ से ज़्यादा आदमी नहीं लगा सकता। सच बात तो यह है मैडम कि अगर अंधेरा होने से पहले हमें मिस्टर बर्नेट को खोज निकालना है तो उसके लिए मुझे और मदद की दरकार है। लेकिन फिर इसका मतलब है अतिरिक्त पब्लिसिटी। मैं आपको ही फोन करने जा रहा था, मगर आपने खुद ही कर दिया। अब आप ही बताइए कि आगे क्या करना है। वाल ने कुछ क्षण सोचने का प्रयास किया, फिर अस्थिर स्वर में बोली, मैं आपको फिर फोन करती हूँ। उसने ऑपरेटर से दोबारा न्यूयॉर्क कनेक्ट करने को कहा। वे उसे अभी तक तलाश नहीं कर पाए हैं, उसने पिता को बताया, मैंने पुलिस चीफ से कहा था कि मैं किसी भी तरह की पब्लिसिटी नहीं चाहती। अब वो कह रहा है कि अगर क्रिस को रात होने से पहले ही खोज निकालना है तो उसे अतिरिक्त मदद हासिल करनी होगी। मगर उस स्थिति में अखबार वालों को खबर लगना तय है। उससे कहो कि उसे जो भी मदद चाहिए हासिल करे। ट्रेवर्स बोला, उससे कह दो कि मेरे वहां पहुंचने तक क्रिस तुम्हारे साथ होना चाहिए। मैं फौरन फ्लाइट ले रहा हूं। जितनी जल्दी हो सका मैं तुम्हारे पास पहुंच जाऊंगा। तुम फिक्र मत करो वाल, मैं बस पहुंचा ही समझो। लेकिन डैडी, क्या आपको काम नहीं है? क्या न्यूटन? हम समय बर्बाद कर रहे हैं। मैं आ रहा हूं। तुम इस पुलिस वाले से कहो कि वह है, वो मदद हासिल करे जो उसे चाहिए। तुम अपने कमरे में ही रहना। दुलक को बोल दो कि वह मीडिया वालों से निपट ले। मैं आकर बाकी सब देख लूंगा। लाइन कट गई। वाल ने टेरेल को कॉल की। डैडी यहां आ रहे हैं। क्या आपको जरूरी मदद फौरन हासिल हो जाएगी? हमें आज रात ही मेरे पति को ढूंढ निकालना है। जी बिल्कुल, टेरेल ने कहा। मुझे अफसोस है, मिसेस बर्नेट की कहीं कोई लीड नहीं मिल पा रही है। आधे घंटे में ये खबर रेडियो के जरिए आसपास के किसानों तक इस ताकीद के साथ पहुंच जाएगी कि वे अपने खेत खलिहानों में तलाश करें। हम भी सारे मोटल्स, अस्पताल और होटलों को खंगालेंगे। मीडिया भी अब इस मामले से दूर नहीं रह पाएगी। पड़ी। ठीक है। वाल ने फोन रख दिया। उसने हथेलियों से अपने चेहरे को ढांपा और फूट फूट कर रो। ऑडियोबुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं।
वाल के कमरे की सुनहरी घड़ी ने ग्यारह बजने का ऐलान किया। वह खुली खिड़की के पास सेटी पर लेटी बाहर तारों भरे आसमान को निहार रही थी। रात अंधेरी थी। आसमान से चाँद नदारद था। उसका पिता उसके पास ही एक आराम कुर्सी पर बैठा था। ऐसे ही किसी मौके बेमौके पर काम आने लायक कमरे की एकमात्र मेज उसके पहलू में रखी थी, जिस पर एक व्हिस्की और सोडे की बोतल रखी थी। उसकी उंगलियों के बीचे एक सुलगता हुआ सिंगार फंसा हुआ था। पिछले आधे घंटे से दोनों ने एक दूसरे से कुछ नहीं कहा था। उसका पिता जब वहाँ पहुँचा था तो वाल की उम्मीदों के खिलाफ वह उससे हमदर्दी और नरमी से पेश आया था। क्रिस के सैनिटोरियम जाने के बाद से उनके रिश्तों के दरमियान जिस तलखी ने निरंतर अपनी हाजिरी दर्ज कराई थी, वह बिसरने लगी थी। वाल अब खुद को बेहतर महसूस करने लगी थी। उसके पिता की मौजूदगी उसके भीतर आत्मविश्वास का संचार कर रही थी। नीचे होटल के कंपाउंड में अखबार वालों और फोटोग्राफर्स का जमावड़ा लगने लगा था। वाल उनकी ऊँची और तीखी आवाज़ें बखूबी सुन पा रही थी। कभी कभार नीचे से उन लोगों के ऊँचे स्वर में हंसने की आवाज़ आती थी तो वह थमक सी जाती थी। कमरे में बसी खामोशी को टेलीफोन की घंटी ने तोड़ा। ट्रेवर्स ने रिसीवर उठाया। कैप्टन टेरेल आए हैं, सर, रिसेप्शन क्लर्क ने उसे सूचित किया। ऊपर भेज दो, ट्रेवर्स ने कहा और रिसीवर रख दिया। वाल झटके से उठकर खड़ी हो गई और उत्सुकता से उसका मुँह ताकने लगी। टेरेल आ रहा है, उसके पिता ने बताया। वह मिला। कुछ देर में पता चल जाएगा, उसका पिता उठकर खड़ा होता हुआ बोला। साठ साल की उम्र में भी चार्ल्स ट्रेवर्स काफी प्रभावशाली लगने वाला व्यक्ति था। उसका कद सवा छह फुट के करीब था। कंधे चौड़े एवं बलिष्ठ थे। उसकी आँखें नीली एवं तीखी थीं और सिर के बाल सफेद थे। जब वह उठकर दरवाजे की ओर बढ़ा तो उसकी प्रभावशाली चाल एवं उसके व्यक्तित्व की आभा ने वाल को एक नए आत्मविश्वास से भर दिया।
दोनों व्यक्तियों ने एक दूसरे का अभिवादन किया और हाथ मिलाया। कुछ पता नहीं चला। टेरेल ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा, मैंने सोचा कि चलकर मैं खुद ही आपको बता दूँ कि अभी तक हमने क्या किया है। उसने वाल की ओर देखकर सिर हिलाकर अभिवादन किया। वाल सेटी के पास सफेद चेहरा लिए मुट्ठियां भींचे खड़ी थी। उसे गायब हुए लगभग बारह घंटे हो गए हैं। ट्रेवर्स थोड़ा सख्त स्वर में बोला, निश्चय ही मुझे पता होना चाहिए कि तुमने अभी तक क्या तीर मारा है। मुझे इस बात का पूरा पूरा एहसास है कि आप लोगों पर क्या बीत रही है, मिस्टर ट्रेवर्स। टेरेल ने कहा, लेकिन हम लोग अभी तक जितना कुछ कर चुके हैं, उससे ज्यादा कुछ कर पाना हमारे बस में नहीं है। यह इलाका बहुत बीहड़ है। यहाँ दलदली इलाकों के साथ साथ सघन जंगल, मीलों तक फैले झाड़ झंखाड़ के अलावा सैकड़ों की तादाद में खेत, खलिहान हैं। फिर भी हम अब तक कार के मिलने वाली जगह के इर्द गिर्द पांच मील के दायरे वाले क्षेत्र को खंगाल चुके हैं। मुझे लगता है कि हमें दो संभावनाओं पर विचार करना चाहिए। या तो मिस्टर बर्नेट जानबूझकर छुपते फिर रहे हैं, या फिर वे किसी तरह वहां से गुजर रही किसी कार पर लिफ्ट हासिल करने में कामयाब हो गए हैं और उस पर सवार होकर इस इलाके से बाहर निकल गए हैं। अब अगर वे जानबूझकर छुपते फिर रहे हैं तो हमारा काम लगभग असंभव ही समझिए। लुकाछिपी खेलने के लिए इससे बेहतर जगह कहीं और नहीं। अगर वे इस इलाके से बाहर निकल गए हैं तो हमें आसपास के चारों राज्यों में अलर्ट जारी करना होगा और उन सभी वाहन चालकों से सहायता की अपील करनी होगी जो इस इलाके से होकर गुजरे हैं। ट्रेवर्स ने अपनी तीखी दृष्टि उस पर गड़ा दी। यानी तुम स्पष्ट शब्दों में ये कहना चाहते हो कि तुम्हारे पास अपने ही इलाके में गुम हुए व्यक्ति को तलाशने के पर्याप्त साधन नहीं हैं। किसी भी राज्य की पुलिस के लिए एक ऐसे व्यक्ति को तलाशना जो जानबूझकर हाथ न आना चाहता हो मुश्किल ही होगा, टेरेल ने शांत स्वर में कहा। हम उसे खोज तो लेंगे ही, बस वक्त की बात है। तो आज रात उसके मिलने की कोई संभावना नहीं। कुछ नहीं कह सकता। ढूंढ भी सकते हैं, मगर लगता तो नहीं। ठीक है, बस यही जानना चाहता था। ट्रेवर्स ने कहा, तुम तलाश जारी रखो, हम इंतजार करते हैं।
बहरहाल यहाँ आने का शुक्रिया। ट्रेवर्स के बर्ताव से तिलमिलाया हुआ टेरेल उठकर दरवाजे की ओर बढ़ गया। दरवाजे के पास पहुंचकर वह ठिठका और वाल की ओर देखकर बोला, हम उन्हें ढूंढ निकालेंगे मिसेस बर्नेट। मुझे उम्मीद है कि अभी भी आपको मुझ पर भरोसा होगा। बिल्कुल है, वाल ने अस्थिर स्वर में उत्तर दिया। जब टेरेल चला गया तो ट्रेवर्स वाल के करीब आया और उसे अंक में भींच लिया। तुम जाकर सो जाओ, वह बोला, मैं यहीं हूँ। सब ठीक हो जाएगा। और दो हफ्तों बाद तुम सोच रही होगी कि क्यों खामखाह में इतनी घबराई फिर रही थी। वाल उससे अलग हुई। डैडी, आप नहीं समझोगे। आप आए, मैं किसी भी तरह इसका शुक्रिया नहीं अदा कर सकती। न ही आपकी मदद और इस बड़पन का शुक्रिया अदा कर सकती हूँ। लेकिन आप अभी भी ये समझते नहीं लग रहे कि क्रिस के बगैर मैं कुछ नहीं। मैं उससे प्यार करती हूँ। वह चाहे जो हो जाए, वह चाहे जैसा भी बर्ताव करे, मगर वह मेरा ही हिस्सा है। उसके बगैर मेरी जिंदगी बेमानी है। मैं आपको ये सब सिर्फ इसलिए बता रही हूँ कि आप अभी भी इस बात को किसी खातिर में लाते नहीं दिख रहे कि वह मेरे लिए कितना अहम है। वह वह चीज है जिसके लिए मैं जी रही हूँ। झटकते ट्रेवर्स ने एक विचारपूर्ण दृष्टि उस पर डाली और फिर लापरवाही भरे अंदाज में कंधे हुए बोला, चलो छोड़ो वाल, सोने जाओ, अब पता है कि सोओगी नहीं, लेकिन इसी बहाने कुछ आराम तो मिल ही जाएगा। वे लोग उसे ढूंढ निकालेंगे। जब तक वे लोग उसे खोज रहे हैं, हम लोग आराम कर लेते हैं। वाल ने बड़े अनुराग भरे ढंग से उसकी बाह पर अपना हाथ रखा। मैं सिर्फ इस बात की तसल्ली कर लेना चाहती थी कि मेरे और क्रिस के बीच जो गहरा संबंध है, उसे आप अच्छे से समझते हैं। मैं अब सोने जा रही हूँ। यहाँ आने के लिए शुक्रिया डैडी। आप न होते तो पता नहीं मैं क्या करती। वह अपने बेडरूम की ओर चली गई। पीछे ट्रेवर्स खिड़की के पास जा खड़ा हुआ। काफी देर तक खिड़की से बाहर फैले गहन अंधकार को देखता रहा। उसके माथे पर बल पड़े हुए थे। फिर एकाएक एक झटके में उसने आधा पिया सिगार नीचे टेरेस पर उस ओर उछाल दिया जिधर अखबार वाले इंतजार कर रहे थे।
Asterisk asterisk asterisk. नाश्ते की खुशबू ने टेरेल को जल्दी जल्दी शेव करने पर मजबूर कर दिया। वह सुबह तीन बजे तक क्रिस बर्नेट की तलाश में खोजी टीम के साथ लगा रहा था। कोई नतीजा न निकलता देख थक हार कर उसने कमान बीगलर को सौंप दी थी और घर चला आया था। शेविंग से फारिग होकर उसने सोचा कि बर्नेट शायद अभी तक मिला नहीं था, वरना जो अब तक फोन पर उसे सूचित कर चुका होता। फिर उसे मिसेस बर्नेट का ख्याल आया। वाल का ख्याल आते ही उसके मन में अफसोस की भावना सिर उठाने लगी। वह उसके किसी काम न आ सका था। लेकिन वह इससे ज्यादा कर भी क्या सकता था? उसने स्वयं से प्रश्न किया। जब वह ड्राइंग रूम में पहुंचा तो उसने भारी शरीर और घरेलू जिम्मेदारियों के बोझ तले पिसकर समय से पहले ढल चुकी आम विवाहित स्त्रियों जैसी दिखती अपनी बीवी कैरोलिन को अखबार पढ़ते पाया। यह बेचारा क्या वाकई में दिमागी मरीज है? उसे वहां आया देख कैरोलिन ने अखबार उसे थमाते हुए पूछा। अब अखबार वालों को पता तो सही ही लगा है। अब वे खामखाह की कहानियां गढ़कर लोगों को डराते भी फिरेंगे, वह बैठते हुए बोला। लेकिन वह खतरनाक तो नहीं है न? टेरेल ने कंधे उचकाए। दिमाग में नुक्स है तो सही उसके। कुछ देर अखबार में इधर-उधर सरसरी तौर पर निगाह फिराने के बाद उसने मुंह विचकाया और घृणा से अखबार एक ओर उछाल दिया। आखिर गया कहाँ होगा वह वह यूं बड़बड़ाया जैसे बीवी से नहीं खुद से ही बात कर रहा हो और इस पूरे समय करता क्या रहा होगा। जैसे इन्हीं सवालों का जवाब देने के लिए ही फोन की घंटी बज उठी। उसने अपनी काफी का मग मेज पर टिकाया और लंबे लंबे डग भरता हुआ टेलीफोन के पास पहुंचा। रिसीवर उठाया और कान से लगा लिया। चीफ, जोई बोल रहा हूं, बीगलर का परेशान सा स्वर आया, ओजस में कुछ गड़बड़ हुई है। एक कत्ल की रिपोर्ट दर्ज कराई गई है। टेरेल ने अपना माथा खुजाया। हत्या। पिछले आठ महीनों से उसके इलाके में ऐसी कोई घटना नहीं घटित हुई थी। क्या पता लगा? पार्क मोटल के मालिक का फोन आया था। उसने रिपोर्ट दर्ज कराई है कि उसके एक बिन में एक औरत मरी पड़ी है। किसी ने उसकी बुरी दुर्गति कर दी है और लाश को बुरी तरह काट पीट डाला है।
ठीक है। मुझे लेने के लिए आ जाओ। बर्नेट का कुछ पता चला। सब लोग खोजने में लगे तो हैं। बीगलर के स्वर से लगा कि वह इस बर्नेट वाले मामले से अब उकता गया था। उसके लिए हत्या का मामला कहीं अधिक महत्वपूर्ण था। उसने कहा, टीम भी साथ ही है। दस मिनट में हम आपके पास पहुँच जाएँगे। टेरेल ने रिसीवर रखा और बची हुई कॉफी समाप्त करने मेज के पास पहुँचा। उसने कैरोलीन को हत्या के बारे में भी बताया। लेकिन उसने इस खबर में कोई दिलचस्पी नहीं ली। वह बस क्रिस बर्नेट को लेकर उत्सुक थी। वह अब भी गायब है, टेरेल ने कुछ खीज भरे स्वर में उत्तर दिया, मेरे ख्याल से अब तक तो वह एक्सीडेंट वाली जगह से मीलों दूर निकल चुका होगा। शायद उसका दिमाग फिर खिसक गया हो और उसे पता भी न हो कि वह कर क्या रहा है। आठ मिनट बाद जब बीगलर अपनी टीम के साथ टेरेल के बंगले के बाहर पहुँचा था और टेरेल बाहर जाने के लिए अपनी जैकेट पहन रहा था, टेलीफोन की घंटी फिर बजी। चीफ विलियम्स बोल रहा हूँ। दूसरी ओर से कहा गया, हमने मिस्टर बर्नेट को ढूंढ निकाला है। वह उत्तरी मियामी बीच के हाईवे पर भटकते फिर रहे थे। वह कार में हमारे साथ ही हैं। अब उनका क्या करना है? बीगलर घर की चौखट पर आ खड़ा हुआ है। इस बात को ध्यान में रखते हुए उसने अधीरतापूर्वक पूछा, हालत कैसी है उनकी? वह तो ऐसे पेश आ रहे हैं जैसे उनके सिर में चोट लगी हो। उन्हें याद ही नहीं है कि सारे अरसे वे थे कहाँ और क्या कर रहे थे। ठीक है। अभी जहाँ हो, वहीं रहो, टेरेल ने कहा, मैं तुम्हें दोबारा फोन करूँगा। उसने फोन काटा और स्पेनिश वे होटल का नंबर डायल किया। जब वह वांछित स्थान पर संपर्क जुड़ने का इंतजार कर रहा था, उसी दौरान उसने चौखट पर खड़े बीगलर से कहा, बर्नेट उन्हें मिल गया है। मुझे पहले उसका कोई इंतजाम करना होगा। तुम पार्क मोटल चले जाओ। मैं बाद में वहाँ पहुँच जाऊँगा। बीगलर ने सहमति में सिर हिलाया और बाहर खड़ी कार की ओर बढ़ गया। दूसरी ओर ट्रेवर्स से संपर्क स्थापित होते ही वह बोला, मिस्टर ट्रेवर्स, पुलिस चीफ बोल रहा हूँ। हमने मिस्टर बर्नेट को ढूंढ लिया है। वह बिल्कुल खोए खोए से लग रहे हैं।
इस समय वे उत्तरी मियामी बीच हाईवे पर एक पुलिस कार में हैं। आपके होटल से वहाँ की दूरी करीब 35 मील है। मेरे विचार से उन्हें सीधे होटल लेकर आना सही न होगा। यहाँ पहुँचते ही अखबार वाले उन्हें घेरकर सवालों की झड़ी लगा देंगे। ऐसी स्थिति में मेरी सलाह यही है कि मेरे आदमी उन्हें लेकर सीधे डॉक्टर गुस्ताव के सैनिटोरियम पर पहुँचे। मिसेस बर्नेट और आप उनसे वहाँ भी मिल सकते हैं। आपका क्या ख्याल है? हाँ, ट्रेवर्स बोला, धन्यवाद। हम लोग भी वहीं के लिए निकल रहे हैं। फिर वे एक घंटे के भीतर वहाँ पहुँच जाएँगे, टेरेल ने कहा और फोन काट दिया। फिर उसने विलियम्स को फोन लगाया। उसे जरूरी निर्देश दिए। अपनी बीवी को संक्षेप में सारे हालात से अवगत कराया। फिर जल्दी जल्दी अपनी कार के पास पहुँचा और उस पर सवार होकर पार्क मोटल ओजस की ओर बढ़ चला। Asterisk asterisk asterisk. Ojus US highway चार पर स्थित एक छोटा सा व्यापारिक पड़ाव था। स्थानीय भाषा में इसका अर्थ प्रचुरता का पर्याय था। लेकिन कोई 600 लोगों वाले इस गाँव के इस नामकरण की वजह यहाँ चारों ओर खूब सारी फल फूल रही प्राकृतिक हरियाली और तरह तरह की उपज थी। गाँव के ठीक बाहर मुख्य राज्य मार्ग पर पार्क मोटल स्थित था। पार्क मोटल एक दोयम दर्जे का मोटल था जो सीधे मियामी जाने वाले रास्ते पर स्थित था। यहाँ चालीस के करीब छोटे छोटे उचित रख रखाव के अभाव के चलते खस्ताहाल होने को आए लकड़ी के केबिन थे। एक स्विमिंग पूल था। एक सेल्फ सर्विस स्टोर, बच्चों के खेलने हेतु एक रेतीला मैदान और वहाँ ठहरे लोगों के लिए पास के पेड़ों पर कहीं लगे लाउडस्पीकर्स की तेज आवाज पर नृत्य हेतु एक चौकोर सी समतल जमीन का टुकड़ा था। पुलिस टीम के वहाँ के लंबे चौड़े पार्किंग लॉट में पहुँचने के कोई पाँच मिनट बाद ही टेरेल भी वहाँ पहुँच गया। कत्ल के मामलों की तफ्तीश करने वाली होमिसाइड टीम के इंचार्ज फ्रेड हेस ने बताया कि बीगलर रिसेप्शन पर मोटल के मालिक से बात कर रहा था। टेरेल ने उसे वहीं ठहरने को कहा और उस केबिन की ओर बढ़ गया जिसके बाहर एक बड़ा सा नियोन साइन लगा था, जिस पर लिखा था, पार्क मोटल नौकरी हेतु संपर्क करें।
कोई दस बारह व्यक्ति मजमा सा लगाए ऑफिस के आगे मुंह बाए खड़े थे। टेरेल ने जब ऑफिस में कदम रखा तो एक बारगी उन लोगों ने उसे टकटकी लगाकर देखा, फिर आपस में खुसुर पुसुर शुरू कर दी। ऑफिस के भीतर काफी गर्मी थी। वह एक छोटा सा ऑफिस था जो एक काउंटर के जरिए दो हिस्सों में बंटा हुआ था। काउंटर के ऊपर एक रजिस्टर, एक टेलीफोन, कई सारे रंग बिरंगे बाल पॉइंट पेन और एक एश ट्रे रखी हुई थी जो सिगरेट के टोटों से ऊपर तक भरी हुई थी। काउंटर के पीछे एक मेज, तीन कुर्सियां थीं और उससे लगी दीवार पर इलाके का विशाल नक्शा टंगा हुआ था। बीगलर एक कुर्सी पर बैठा हुआ था। सिगरेट उसके होठों में दबी हुई थी। मेज के पीछे मोटल का मालिक बैठा था। मालिक कद में तो खासा लंबा था, लेकिन शरीर दुबला पतला था। उसकी उम्र कोई पचपन साल के आसपास रही होगी। सिर के बालों में जगह जगह सफेदी के गुच्छे से थे और त्वचा की रंगत पीली थी। पिचके से गालों वाले उसके चेहरे पर नाक अनुपात से कहीं अधिक लंबी थी। उस समय उसने जो सूट पहन रखा था वह उसकी नाप से बहुत बड़ा लग रहा था। यह हेनेकी है, बीगलर उठकर खड़ा होता हुआ बोला। हाँ तो हेनेकी। फिर आगे। अच्छा, एक बार फिर शुरू से सब बताओ। टेरेल ने नेकी की ओर देखकर सिर हिलाया। हेनेकी कुछ बेचैन सा हुआ। टेरेल बीगलर के पास दूसरी कुर्सी पर बैठ गया। तो जैसा कि मैंने सार्जेंट को बताया, हेनेकी ने बोलना शुरू किया, इस लड़की ने सुबह साढ़े सात बजे उसे जगाने के लिए बोला हुआ था, तो मैंने उसे फोन किया, लेकिन दूसरी ओर से कोई उत्तर न मिलने पर मैं ऊपर चला गया। वहां जाकर देखा तो वह उस हालत में थी। उसके चेहरे पर दुख के भाव आए। फिर मैंने पुलिस को फोन कर दिया। वह है कौन? टेरेल ने पूछा। उसने स्यू पार्नेल के नाम कमरा बुक किया था। वह मियामी की थी। गई रात वह आठ बजे के करीब यहां पहुंची थी और सिर्फ एक रात के लिए कमरा लिया था। पहले कभी कहीं देखा था उसे? एक क्षण के लिए हेनेकी कुछ हिचकिचाया, फिर उसने इनकार में सिर हिला दिया। जहां तक मुझे याद है, नहीं। वैसे भी यहां ढेर सारे लोगों का आना जाना लगा ही रहता है, लेकिन फिर भी नहीं।
क्या कोई उससे मिलने यहाँ आया था? कह नहीं सकता। मैं सुबह साढ़े सात बजे से लेकर रात एक बजे तक यहीं इसी ऑफिस में बना रहता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ ताला लगाकर सोने चला जाता हूँ। इसलिए मेरे पास ये जानने का कोई जरिया नहीं होता कि किस केबिन में क्या चल रहा है। टेरेल उठ खड़ा हुआ। चलो देखकर आते हैं। वह चौबीस नंबर के केबिन में है। हेनेकी बोला और एक चाबी निकालकर मेज पर रख दी। फिर दबे से स्वर में बोला, सर, अगर आपको ऐतराज न हो तो मैं यहीं ठहरता हूँ। वो क्या है कि उसे एक बार उस हाल में देख लेने के बाद अब दोबारा देखने की मेरी हिम्मत नहीं हो पा रही। कोई बात नहीं, टेरेल ने कहा। बीगलर ने मेज पर से चाबी उठा ली। दोनों आदमी ऑफिस से बाहर आए और केबिनों की दोहरी कतार के बीच चलते हुए कोई पचास गज दूर एक केबिन की ओर बढ़ चले। लोगों के झुंड ने भी पीछे आने का प्रयास किया, लेकिन दो बावर्दी पुलिस वालों ने उन्हें आगे बढ़ने से रोक दिया। बाकी की होमिसाइड टीम और कैमरामैन टेरेल और बीगलर के साथ हो लिए। केबिन नंबर 24 के पास पहुंचकर बीगलर ने ताला खोला। यहीं ठहरो, टेरेल ने अपनी टीम से कहा और बीगलर के साथ उसने भीतर कदम रखा। वह एक बीस बाई बीस का वर्गाकार केबिन था जिसमें एक गंदा सा गलीचा बिछा हुआ था, दो कुर्सियों थीं, एक टेलीविजन था, एक वार्डरोब थी, एक ड्रेसिंग टेबल थी और एक डबल बेड था। कमरे में रचबस गई मौत की गंध ने दोनों व्यक्तियों के चेहरों पर विषाद के भाव उत्पन्न कर दिए। बीगलर तो एक नज़र बेड पर डालकर फुर्ती से खिड़की के पास पहुंचा और जल्दी से उसे खोलकर बाहर देखने लगा। टेरेल ने पलंग पर पड़ी निर्वस्त्र लाश पर निगाह डाली। स्यू पार्नेल अट्ठाईस या उनतीस की रही होगी। उसके बाल सुनहरे थे और जब जीवित थी तो निश्चय ही बला की खूबसूरत रही होगी। जरूर वह अपने रखरखाव पर विशेष ध्यान देती थी, टेरेल ने सोचा, क्योंकि बेड पर पड़ी लाश के हाथों और पैरों की उंगलियों को देखकर लगता था कि उन्हें हाल ही में मैनिक्योर और पेडिक्योर करवाया गया है। उसके सिर के बाल भी आधुनिक फैशन के अनुसार ही संवरे हुए थे। शायद उसे काफी समय तक बाहर खुले में रहना पसंद था, इसीलिए सूरज की मेहरबानी के चलते उसकी चमड़ी बहुत अधिक मात्रा में गोरापन छोड़कर सांवलेपन की ओर बढ़ चली थी।
जिस किसी ने भी उसका यह हाल किया था, उसने ये करते समय किसी नींद पागल सरीखी वहशत दिखाई थी। शरीर के ऊपरी हिस्से में छुरे या ऐसी किसी धारदार चीज से बने चार घाव मुंह फाड़े दिखाई दे रहे थे। निचले हिस्से का तो और भी बुरा हाल था। उस हिस्से को पूरी पाशविक क्रूरता के साथ क्षतविक्षत कर डाला गया था। खून तिल जैसे मामलों को अक्सर देखते रहने के अपने वर्षों के अनुभव के बावजूद टेरेल को ये दृश्य देखकर उबकाई सी महसूस होने लगी। हे भगवान! खिड़की के पास खड़े बीगलर के मुंह से भर्राया स्वर निकला। काफी देर से वह अपने पेट में उमड़ घुमड़ रही उबकाई को काबू में करने की कोशिश कर रहा था, मगर अपनी ऐसी हर कोशिश को असफल पा वह तेजी से मुड़ा और केबिन से बाहर निकल गया। टेरेल ने चारों ओर निगाह फिराई। वहां मौजूद एक कुर्सी पर एक नीला सफेद सूटकेस पड़ा था। उसने पलंग को पार किया और एक और दिख रहे दरवाजे को खोला। वह दरवाजा एक छोटे से शावर रूम में खुलता था। शीशे के एक शेल्फ पर एक परफ्यूम की शीशी, एक टूथपेस्ट और एक साबुन की टिकिया रखी हुई थी। शावर के पास वैसे ही एक दूसरे शेल्फ पर एक पीले रंग का स्पंज और नहाते समय बालों को गीला होने से बचाने हेतु एक शावर केप रखी थी। वह कमरे में वापस आ गया। पलंग की ओर से नजरें बचाते हुए वह कमरे से बाहर उस जगह आ गया जहां एक तंग से गलियारे में उसके आदमी उसकी प्रतीक्षा कर रहे थे। एक चादर लाओ, उसने हैस से कहा और पूछा, ये डॉक्टर अभी तक आया नहीं? रास्ते में ही है, हेस ने बताया, बस पहुंचने ही वाला होगा। अभी वह यह बता ही रहा था कि एक कार आकर रुकी और उसमें से पुलिस डॉक्टर लोविस उतरकर अपने हाथ में बैग थामे तेज कदमों से चलता हुआ वहां पहुंचा। सीधे भीतर चले जाइए, लाश अब आपके हवाले है। ठिगने मोटे डॉक्टर ने अचकचाकर प्रश्नवाचक मुद्रा में उसे घूरा, फिर अगले ही क्षण वह भीतर चला गया। ट्रेल अपने सहयोगियों से मुखातिब हुआ, जब डॉक्टर अपने काम से फारिग हो तो तुम लोग इस जगह की अत्यंत बारीकी से छानबीन करना। कमरे में मौजूद धूल का एक कण भी तुम्हारी नजरों से बचना नहीं चाहिए। मुझे यहाँ मौजूद हर उस चीज की जानकारी चाहिए जिससे हमें कोई सुराग मिल सके। हमें इसे जल्द से जल्द निपटाना होगा। इस तरह के दिमाग से खिसके हुए हत्यारे खामोश नहीं बैठते। वह ऐसी हरकत दोबारा दोहरा सकता है।
कहने के बाद वह दोबारा केबिन में आया और सूटकेस उठा लिया। क्यों डॉक्टर, क्या हाल? उसने पलंग की ओर देखे बगैर डॉक्टर लोविस से परिहास सा किया। मैंने अपने जीवन में इससे भी बुरी लाशें देखी हैं। लोविस ने नरमी से जवाब दिया, खूबसूरत लड़की है। है नहीं, थी। टेरेल ने कहा और डॉक्टर की कोई भी प्रतिक्रिया सुने बाहर आ गया। डॉक्टर फेलिक्स गुस्ताव अपने वेटिंग रूम में पहुँचा। वाल और उसका पिता एक खुली हुई फ्रेंच विंडो के पास खड़े उसके आने का इंतजार कर रहे थे। कमरा काफी शानदार था। समृद्धि को दर्शाती किसी भी चीज से उस कमरे को महरूम नहीं रखा गया था। डॉक्टर गुस्ताव विशाल डीलडौल वाला, भारी भरकम और सिर से गंजा व्यक्ति था। उसकी आँखें तीखी और काली थीं। उसने काफी शानदार एवं महँगे कपड़े पहने हुए थे। आहट सुनकर जब वाल और उसके पिता पीछे मुड़े तो डॉक्टर गुस्ताव कमरे में दाखिल हो चुका था। उसका चेहरा भावहीन था जैसे कि उसे आभास था कि अब केवल चेहरे पर मुस्कुराहट भर सजा लेने से ही काम न होने वाला था। क्षमा चाहता हूँ कि मेरी वजह से आपको इतना इंतजार करना पड़ा। करीब आकर वह बोला, क्रिस अभी आराम कर रहा है। वाल को कुछ राहत महसूस हुई। लेकिन इससे पहले आप लोग उससे मिलें, मैं उसके बारे में कुछ बातचीत करना चाहता हूँ। डॉक्टर गुस्ताव ने कहा। गायब होने के दौरान पूरे समय वह आखिर करता क्या रहा था? ट्रेवर्स ने तीखे स्वर में पूछा। गुस्ताव ने बाल का हाथ थामा और उसे कुर्सी के पास ले आया। बैठकर बातें करते हैं। ट्रेवर्स के उखड़े मिजाज को सरासर नजरअंदाज करते हुए उसने अपनी भी तशरीफ वाल के पास ही एक दूसरी कुर्सी पर टिका दी। ट्रेवर्स एक पल के लिए कुछ हिचकिचाया, फिर बगैर कुछ बोले चुपचाप आकर वाल के पास बैठ गया। तो आप पूछ रहे थे कि वह पूरे अरसे करता क्या रहा था? गुस्ताव बोला, उसे खुद ही नहीं पता। हो सकता है कि बाद में उसे याद आ जाए, लेकिन इस वक्त उससे इस बाबत कोई भी सवाल करना सही न होगा। समय समय पर इस तरह पूरी पूरी याददाश्त का गायब हो जाना अपेक्षित है। सच कहूं तो इस समय तो वह खुद ही बेजार है। और हो भी क्यों न, उसके पास पर्याप्त कारण भी हैं। उसके दिमाग को गहरी चोट लगती है, मगर उसके बावजूद भी अगर कहा जाए तो व्यावहारिक रूप से वह लंबे अरसे तक सामान्य रहता है। फिर ये घटना हो जाती है। अब वह यह बात अच्छे से जानता है कि ऐसा फिर हो सकता है।
तो क्या वह अब पूरी तरह लाइलाज है? ट्रेवर्स के स्वर में अधीरता थी, इस स्थिति को आए अब तकरीबन दो साल होने को हैं। हम लोगों को लग रहा था कि उसमें अब कुछ सुधार दिख रहा है। अब अचानक से ये हादसा। डैडी, प्लीज, वाल ने अप्रिय स्वर में कहा। ट्रेवर्स चिड़चिड़े स्वर में बोला, वाल बेटा, अगर क्रिस ठीक नहीं होने वाला तो तुम। एक मिनट मिस्टर ट्रेवर्स, गुस्ताव शांत स्वर में बोला, उसके पूरी तरह ठीक न हो पाने के संबंध में तो कुछ कहा ही नहीं गया है। ये बस थोड़ा धीरज रखने वाला मामला है। कहकर वह वाल की ओर मुड़ा और बोला, जब तक मैं तुम्हारे पिता से बात करता हूँ, तुम चाहो तो जाकर क्रिस से मिल लो। वाल ने सहमति में सिर हिलाया। ठीक है, ऊपरी मंजिल पर जाकर मिल लो। हाल में एक नर्स है, वह तुम्हें उस तक पहुंचा देगी। क्रिस को इस समय जिस प्यार और हमदर्दी की जरूरत है, उसके लिए तुमसे बेहतर और कोई नहीं हो सकता। वाल उठकर कमरे से बाहर निकल गई। पीछे उसे अपने पिता की ऐतराज जताती आवाज सुनाई दी, लेकिन उसने उसे नजरअंदाज कर दिया। बाहर हाल में मौजूद अधेड़ उम्र की नर्स उसे ऊपरी मंजिल के उस कमरे में ले गई जहां उसका पति बेड पर लेटा हुआ था। क्रिस बर्नेट छत्तीस साल का खूबसूरत व्यक्ति था। उसके बाल और आंखें गहरे भूरे रंग की थीं। चेहरे के कटाव मर्दाना खूबसूरती के अनुसार ही स्पष्ट थे और उसका कद भी अपने ससुर की ही तरह ऊंचा, लंबा था। कार दुर्घटना से पहले वह ट्रेवर्स की अकूत संपदा और बादशाहत के सुयोग्य उत्तराधिकारी के तौर पर जाना जाता था। वाल दरवाजे की चौखट पर ठिठक गई। उसके दिल में हूक सी उठी। क्रिस, उसने हौले से आवाज दी। आवाज की प्रतिक्रिया के तौर पर क्रिस ने हल्की सी गर्दन घुमाकर उसकी ओर देखा। वाल का दिल डूबने लगा। क्रिस के भावहीन चेहरे, आंखों में व्याप्त भाव को देखकर उसे ये महसूस करने में एक पल भी न लगा कि कार दुर्घटना के बाद से जो एक अपरिचित सी दीवार उनके बीच पैदा हो गई थी, वह अब अभी उतनी ही शिद्दत से मौजूद थी। आओ वाल, क्रिस ने कहा, जो हुआ उसके लिए मुझे सख्त अफसोस है। शायद तकदीर हम दोनों से अभी तक रूठी ही है।
वाल ने चौखट से भीतर कदम रखा और घूमकर दरवाज़ा बंद कर लिया। इसमें अफसोस की क्या बात, अपने मनोभावों और स्वर पर बड़े परिश्रम से नियंत्रण करती हुई वह बोली, तुम ठीक तो हो न? क्रिस को कोई जवाब न देता पाकर वह आगे बोली, मुझे तुम्हारी बहुत फिक्र हो रही थी। शायद ऐसा ही कुछ होना बाकी था। वह थके से स्वर में बोला, कुछ ऐसा जिसके लिए दो पुलिस वालों को मुझे लाकर इस पागलखाने में डालना पड़ा। और मजे की बात तो देखो, मुझे ये भी नहीं पता कि मैंने किया क्या और क्या करता रहा। कई घंटे मेरे दिमाग के याद वाले हिस्से से गायब हैं। केवल अंधेरा सा है। मैंने कुछ भी किया हो सकता है, शायद किसी का कत्ल भी, कुछ भी। लेकिन तुमने ऐसा कुछ नहीं किया है क्रिस। वाल बेड के पास पड़ी एक कुर्सी को करीब खींचकर बैठते हुए प्यार भरे लहजे में बोली, तुम्हें चिंतित होने की कोई जरूरत नहीं। यही तो वो गुस्ताव कहता रहता है, हरदम ठीक है, नहीं करता फिक्र। वह उसके मुंह के कोने पर उभर आए अजीब से तिरछेपन को देखने लगी, जिसके चलते उसका मुंह एक ओर को टेढ़ा सा हो गया था और होंठ फड़कने लगे थे। क्रिस, वापस होटल चलोगे? उसने इनकार में सिर हिला दिया। मैं यहां खुश हूं। गुस्ताव भी अच्छे से ही पेश आता है। मुझे उसका तौर तरीका पसंद है। शायद मेरे लिए यहीं ठहरना ही बेहतर है। मुझे लगा कि तुम शायद होटल में ही रहना पसंद करो। वाल ने ऐसा प्रकट करने की कोशिश करते हुए कहा, मानो ये उसकी खुद की मर्जी नहीं है। तुम्हारे पिता कैसे हैं? क्रिस ने बाल के ऊपर से नजरें हटाते हुए पूछा। मुझे लगता है कि उन्हें भी इस घटना की खबर है। वाल हिचकिचाती हुई बोली, हाँ है। वे नीचे डॉक्टर गुस्ताव के साथ हैं। इधर उधर भटकती सी आंखें वाल पर आकर फिर स्थिर हुईं। तो तुम्हारे कहने का मतलब है कि वे अपने सारे जरूरी काम छोड़कर यहाँ मौजूद हैं? कितनी अजीब बात है। तब तो जरूर उनके पास आजकल समय ही समय है। और अब तो उनके मन में मेरे लिए और भी नफरत पैदा हो गई होगी। ऐसा कुछ नहीं है क्रिस, वाल का स्वर अपेक्षाकृत तीखा हुआ। तुम्हें ऐसा कुछ ऐसा ही है वाल, मुझे पता है। वे भी मुझसे उतने ही बेजार हुए पड़े हैं जितना कि मैं अपने आप से हूं। तुम्हारे पिता एक शानदार और कामयाब इंसान हैं।
उनके अंदर वे कोमल, संवेदनशील भाव नहीं हैं जो मेरे भीतर हैं। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, शायद तुम अच्छे से समझ रही हो कि मैं किन कोमल और संवेदनशील भावों की बात कर रहा हूँ। ये एक ऐसी चीज है जो हर उस इंसान में मौजूद हो सकती है जो एक साधारण इंसान हो। तुम्हें लगता है कि तुम अपनी जगह बिल्कुल सही हो, जिंदगी में कामयाब हो, तुम्हारे अंदर कुछ भी कर गुजरने का जोश, जज्बा, महत्वाकांक्षा और दृढ़ निश्चय है। और फिर एक दिन ऐसा आता है कि ये मजबूती, ये जोश, ये जज्बा एकाएक कमजोर सा पड़ जाता है। वो जोश और जज्बा जो जीवन में कामयाब होने के लिए किसी के भीतर होना जरूरी है और होना भी चाहिए। मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है। वो जज्बा अब कमजोर सा पड़ गया है। लेकिन ये तुम्हारे पिता के साथ कभी नहीं हो सकता। जिंदगी में सिर्फ कामयाब होने का उनका जज्बा फौलाद का बना है। भगवान के लिए क्रिस वाल की मुट्ठियां भिंच गईं। तुम्हारे इस एक्सीडेंट की वजह से तुम कुछ भी से अगर ये सब कुछ तुम्हारे पिता के साथ हुआ होता तो क्या वो भी मेरी तरह ही व्यवहार न कर रहे होते? क्रिस ने कहा, फिर कुछ पलों के लिए ठहरकर नरम लहजे में आगे बोला, वाल मैंने इस पर काफी सोच विचार किया है। मुझे लगता है कि हमारे लिए यही बेहतर है कि हम दोनों अलग हो जाएं। मेरा मतलब हमारे लिए यही अच्छा होगा कि हम तलाक ले लें और तुम मुझे भूल जाओ। मैं जानता हूं कि ऐसा ही कुछ तुम्हारे पिता भी चाहते हैं और वे अपनी जगह बिल्कुल सही हैं। वाल काफी देर तक चुपचाप अपनी जगह स्थिर बैठी रही और क्रिस भावहीन ढंग से उसे देखता रहा। क्या कुछ और इंतजार नहीं कर सकते हम? अंत में वह बोली, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती। मुझे लगता है कि अगर हम थोड़ा और सबसे काम ले तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। एक बात और याद आई मुझे। क्रिस अपने हाथ की पुश्त से आंखों को मलता हुआ बोला, तुमने मुझे जो सिगरेट लाइटर दिया था वह मुझसे कहीं खो गया है। होटल में यह मेरे पास ही था। मैं अभी इतना भी पागल नहीं हुआ कि मुझे यह बात भी याद न रहे। ये मेरी जैकेट की जेब में था। लेकिन जब पुलिस मुझे यहाँ लेकर आई थी तो उन्होंने मुझे बताया था कि मैंने कोई जैकेट नहीं पहनी हुई थी। तो मेरे ख्याल से मेरी जैकेट कहीं छूट गई है।
मुझे लाइटर खो जाने का बेहद अफसोस है। वह फिर परे देखने लगा, जो कुछ भी हुआ उसका मुझे सख्त अफसोस है वाल। अब तुम अपने पिता को नीचे और इंतजार मत करवाओ। तुम मुझे यहीं छोड़ जाओ। मैं ठीक हो जाऊँगा। पिता से तलाक के बारे में बात करो। वह सारा इंतजाम कर देंगे। दुनिया में ऐसी कोई भी चीज नहीं जिसका इंतजाम वो न कर सकें। लेकिन मुझे तलाक नहीं चाहिए। वाल शांत स्वर में बोली, मैं हमेशा तुम्हारे साथ ही रहना चाहती हूँ। कितनी अजीब बात है। ज्यादातर लड़कियाँ मुझसे पीछा छुड़ाने का कोई मौका नहीं छोड़ना चाहती। तुम सोचना इस बारे में। मुझे उम्मीद है कि तुम्हारा ख्याल जरूर बदल जाएगा। मुझे उस लाइटर का वाकई बहुत अफसोस है। उसके साथ मेरी खूबसूरत यादें जुड़ी थीं। मुझे आज भी वह लम्हा याद है जब तुमने मुझे वह दिया था। कितने खुश थे हम उस वक्त। हेन, मैं तो अभी भी खुश हूँ। वाल ने कहा। अच्छी बात है। कम से कम हम दोनों में से कोई तो आज भी खुश है। मुझे नींद आ रही है। थोड़ा सोना चाहता हूँ। तुम अपने पिता से बात करो। वह चीज को दुरुस्त करने के मामले में माहिर इंसान हैं। क्रिस बिस्तर पर थोड़ा नीचे खिसक कर लेट गया और अपनी आँखें बंद कर लीं। वाल खामोश बैठी उसे निहारती रही। ये वो इंसान नहीं था जिसके साथ उसने शादी की थी। ख्वाब संजोए थे। ये तो कोई अजनबी था। ऐसे ही कई विचारों में डूबे उसने क्रिस की सांसों के उतार चढ़ाव और सीने के उठने गिरने से अंदाजा लगाया कि वह वाकई में सो गया था। वह खामोश सी उठ खड़ी हुई और धीमे से दरवाजा खोलकर भारी कदमों से बाहर आ गई। ऑडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। देखते हैं क्या मिलता है, तेरेल ने कहा। वह और बीगलर मोटल के एक खाली केबिन में थे। सामने मेज पर वही नीला सफेद सूटकेस रखा था। होमिसाइड टीम के एक सदस्य लैटिमर ने अभी अभी सूटकेस के भीतर की चीजों का मुआयना किया था और उनकी सूची बनाई थी। टेरेल और बीगलर मेज पर फैले सामान को देख रहे थे और वह अब दूर खड़ा उन्हें देख रहा था। सामान कोई बहुत ज्यादा नहीं था।
एक जोड़ा नायलॉन का हरा पाजामा सूट था, घुटनों के कुछ ऊपर तक पहुँचने वाले एक जोड़ी मोजे, अंडरवियर, गर्भनिरोधक गोलियों का एक पैकेट एवं हरे रंग की एक डायरी भी थी जिस पर सुनहरे अक्षरों में address बुक लिखा हुआ था। टेरेल डायरी लेकर बैठ गया। बीगलर ने मेज पर बिखरे सामान को वापस सूटकेस में डाला, उसे बंद किया और अपनी टीम का मुआयना करने बाहर निकल गया। दस मिनट के बाद एक एंबुलेंस वहाँ पहुँची। सफ़ेद वर्दी में लिपटे दो कर्मचारी उससे उतरकर उस केबिन में चले गए जहाँ लड़की की लाश पड़ी थी। कुछ ही देर में वे एक स्ट्रेचर पर लड़की की लाश को लेकर वापस लौटे। लाश पर एक चादर पड़ी हुई थी। स्ट्रेचर को एंबुलेंस पर चढ़ा दिया गया और वहाँ जमघट लगाए लोग कुछ दूरी पर चुपचाप मूकदर्शक बने खड़े रहे। एंबुलेंस का दरवाज़ा बंद हुआ और कुछ ही क्षणों में वह तेज़ी से लाश के साथ निकल गई। डॉक्टर लोविस उस केबिन में पहुँचा जहाँ टेरेल अभी भी डायरी हाथ में थामे उसका निरीक्षण कर रहा था। मेरा काम खत्म। लोविस ने अपना बैग मेज पर रखते हुए कहा, उसकी हत्या रात एक से तीन बजे के बीच हुई है। इससे ज़्यादा का अंदाज़ा मैं नहीं लगा सकता। वह नहा रही थी जब उसकी खोपड़ी पर प्रहार किया गया था। किसी चपटी और भारी चीज़ से, जैसे टायर का लीवर वगैरह। हत्यारा फिर उसे शावर रूम से घसीटता हुआ कमरे में लाया था और उसे पलंग पर डाल दिया था। फिर उसने उस पर पूरी वहशत से चाकू या किसी ऐसे ही धारदार हथियार से वार किए थे। उसके जिस्म की इस तरह धज्जियाँ उड़ाए जाने से पहले ही वह मर चुकी थी। ठीक है, डॉक्टर। टेरेल उठता हुआ बोला, मुझे अपनी विस्तृत रिपोर्ट जल्द से जल्द भेजो, फिर देखता हूँ। ये बड़ा पेचीदा मामला होने वाला है। मुझे ज़्यादा से ज़्यादा जानकारियाँ जुटानी होंगी। लोविस चला गया तो बीगलर वहाँ पहुँचा। अभी तक कुछ नहीं मिला, वह बोला, इन केबिनों की मौजूदा हालत ही बता रही है कि यहाँ महीने में एक बार ही साफ सफाई होती है। यहाँ दर्जनों की तादाद में फिंगरप्रिंट्स मौजूद हैं, मगर फिलहाल इस समय वे किसी काम के नहीं। ड्रेस ने सब निशान उठा लिए हैं और वह उनका मिलान रिकॉर्ड में मौजूद निशानों से करने ले जा रहा है।
शायद कोई नतीजा हासिल हो सके। हालाँकि मुझे नहीं लगता कि कुछ मिल सकेगा। हथियार अभी तक नहीं बरामद हो सका है। तलाश तो जारी है, मगर मैं शर्तिया कह सकता हूँ कि हथियार हत्यारा अपने साथ ही ले गया है। मकतूला के केबिन से कुछ ही दूर केबिन नंबर तीन में ठहरी एक स्त्री का कहना है कि उसने रात एक बजे के करीब एक कार के वहाँ पहुँचने की आवाज़ सुनी थी। फिर कोई बीस मिनट के बाद ही कार वहाँ से चली भी गई थी। हो सकता है वह हत्यारे की ही कार रही हो। टेरेल ने हाथ में थमी डायरी को उंगलियों से ठकठकाया। बहुत कुछ है यहाँ, वह बोला, ऐसा लगता है कि मरने वाली कोई कॉल गर्ल वगैरह थी। कोई 200 लोगों के नाम और उनके फोन नंबर्स इसमें दर्ज हैं। केवल एक औरत का नाम है इसमें जो कि बहुत मुमकिन है कि उसकी माया बहन का हो। कोई जोन पार्नेल करके है। वह एयरपोर्ट के नज़दीक ली जून रोड पर रहती है। हमें उससे तुरंत मिलना चाहिए। उसने डायरी बीगलर की ओर उछाल दी, थोड़ी मशक्कत का काम है, मगर हमें इनमें से एक एक को चेक करना होगा। अब चलो चलकर जोन परनेल से मिलते हैं। हो सकता है कि उसी के ज़रिए कुछ काम का हाथ लग जाए। बीगलर ने डायरी जेब के हवाले की और टेरेल के साथ केबिन से बाहर आ गया। टेरेल ने ठहरकर हेस से कुछ देर वार्ता की। इस थेनेकी से कुछ और जानकारी जुटाने की कोशिश करो। वह बोला, चाकू की तलाश जारी रखो। सभी गैस स्टेशनों पर पूछताछ करवाओ कि क्या रात एक से तीन बजे के करीब कोई कार वहाँ पहुँची थी। हालाँकि उम्मीद तो नहीं है, लेकिन हो भी सकता है कि किस्मत साथ दे जाए। उस वक्त कोई बहुत ज़्यादा ट्रैफ़िक भी नहीं रहा होगा। यहाँ मौजूद सभी लोगों से भी पूछताछ करो। उन सभी के नाम और पते अपने पास दर्ज होने चाहिए। हमें सभी से बात करनी है। बहुत मुमकिन है कि वह वहशी हत्यारा इन्हीं में से कोई हो। मैं कोई दो घंटे बाद वापस हेडक्वार्टर में मौजूद रहूँगा। तुम लोगों के पास काफ़ी समय है। वैसे भी यह कोई पाँच मिनट में ही हल हो जाने जैसा मामला नहीं है। बीगलर के साथ वह पुलिस कार तक पहुँचा और बीगलर को ड्राइविंग सीट की ओर छोड़कर खुद उसके बाजू में आ बैठा।
रास्ते में एक कैफे में कुछ देर ठहरकर एक एक सैंडविच और एक एक कॉफी पीने के चक्कर में कोई ढाई बजे के बाद वेली जून रोड जाकर लगे। पक्की ईंटों और पलस्तर के बने सुंदर बंगलों की कतार में जोन परनेल का भी वैसा ही सुंदर बंगला था। सामने गुलाब के फूलों से भरा एक सुंदर बगीचा था, जिसके बीच से होकर एक रास्ता सीधे मुख्य दरवाजे तक गया था। दरवाजे के ऊपर दुरंगे फूलों वाली एक खूबसूरत बेल किनारों से होकर ऊपर तक गई हुई थी। कार से उतरकर दोनों बगीचे में बने रास्ते से होते हुए दरवाजे तक पहुंचे और बीगलर ने कॉल बेल पर अंगूठा रखकर दबाया। दरवाजा खुलने में देर होती देख टेरेल बेचैनी से पहलू बदलता दूर दूर तक खाली उजाड़ पड़ी सड़क पर निगाहें भटकाने लगा। परिवार के किसी भी सदस्य को उसके किसी प्रियजन की नृशंस मृत्यु का समाचार सुनाना उसे हमेशा से उलझन में डाल देता था। लेकिन ये एक ऐसा काम था जिसे वो अपने किसी अन्य आदमी के भरोसे भी नहीं छोड़ता था। एकाएक दरवाजा खुला और चौखट पर एक औरत प्रकट हुई। वह छरहरे बदन की कोई चालीस वर्षीय महिला थी। उसका रंग दबा हुआ था और उसके बाल मर्दाने ढंग से कटे हुए थे। उसके रूखे से चेहरे पर मौजूद भाव उसके चारित्रिक गठन के कुछ ऐसे भाव प्रकट कर रहे थे जैसे टेरेल ने पहले कभी किसी औरत के चेहरे पर नहीं देखे थे। उसने खुले गले की स्पोर्ट्स शर्ट और नीली स्लैक्स पहनी हुई थीं। उसके पतले होठों में एक सिगरेट अब गिरी तब गिरी जैसे भाव से लटकी हुई थी और उसके पास से जिन की हल्की हल्की गंध आ रही थी। मिसेस परनेल, टेरेल ने अपना हैट सिर से उतारकर अभिवादन करते हुए पूछा। मिस परनेल, महिला बोली। आगे कुछ भी बोलने से पहले उसने एक पल ठहरकर तीखी दृष्टि से उन दोनों का मुआयना किया, फिर बोली, पुलिस वाले हो? क्या हुआ? मैं टेरेल, पुलिस चीफ, टेरेल बोला, ये सार्जेंट बीगलर। क्या हम भीतर आ सकते हैं? महिला ने एक अंतिम बार उन पर खोजपूर्ण निगाहें दौड़ाई, फिर मुड़ी और चलती हुई उन्हें एक छोटे से लाउंज में ले आई। लाउंज छोटा जरूर था, मगर बैठने के लिहाज से पर्याप्त था। वहां हर तरफ किताबें फैली हुई थीं। एक मेज पर गॉर्डेन जिन की एक बोतल, ठंडे पानी से भरा एक जग और एक इस्तेमालशुदा गिलास रखा था।
महिला ने सीधे मेज के करीब जाकर गिलास उठाया, जिनकी बोतल के तरल की काफी मात्रा गिलास में उड़ेली, फिर जग से थोड़ा सा पानी गिलास में डालकर बोली, कहिए, क्या हुआ? आप स्यू परनेल की रिश्तेदार हैं? टेरेल ने पूछा। उसने गिलास होठों से लगाया और एक बड़ा सा घूंट लेकर कंधे उचकाती हुई बोली, तो यह बात है। मुझे पहले ही समझ जाना चाहिए था। हाँ, वह मेरी बहन है। कहकर उसने टेरेल को घूरा, फिर चेहरे पर सख्ती के भाव लाती हुई बोली, क्या हुआ? मर गई? टेरेल ने चैन की लंबी सांस ली। मुझे बताते हुए सख्त अफसोस है कि कुछ ऐसा ही हुआ है। त? हाँ? टेरेल उसे आश्चर्य से देखता हुआ बोला। जोन परनेल ने अपना सिगरेट बुझा दिया। एक क्षण के लिए उसने हाथों को अपनी आंखों पर रखा, फिर आगे बढ़कर गिलास उठाया और उसे एक सांस में खाली कर दिया। फिर उसने एक नया सिगरेट सुलगाया और उठकर एक बड़ी सी लाउंजिंग चेयर के पास पहुंची और उसमें धंस गई। हुआ कहाँ? ओजस के पार्क मोटल में। टेरेल उसके पास बैठते हुए बोला। बीगलर मेज के पास एक कुर्सी पर बैठ गया और नोटबुक निकाल ली। मैं हमेशा उसे चेताया करती थी, वह ठंडे और स्थिर स्वर में बोली, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। कुछ पता चला कि किसने ये किया? अभी नहीं। टेरेल बोला, इस सिलसिले में मुझे आपसे किसी मदद की उम्मीद है। कोई भी हो सकता है। मेरी बहन जिस तरह की जिंदगी जी रही थी, उसका अंजाम देरसबेर कुछ ऐसा ही होना था। जोन परनेल के मुख पर क्रोध के भाव परिलक्षित हुए। हर इंसान अपना अंजाम खुद ही तय करता है। उसने कभी मेरी नहीं सुनी। अब देखो, मर भी गई। कुछ उसके बारे में बताइए। आपने अंदाजा तो लगा ही लिया होगा। जिस्म बेचती थी वो। वेश्या थी। गश्ती हारलोट। प्रोस्टिट्यूट। अब और इससे ज्यादा क्या बताऊं? हमें उसके पास से एक डायरी मिली है जिसमें कोई 200 लोगों के नाम लिखे हैं। मेरा ख्याल है कि ये सभी उसके ग्राहक रहे होंगे। क्या लगता है? मैं क्या कह सकती हूँ? मुझे बस इतना पता है कि वह खूब सारा पैसा बना रही थी और उसी अंदाज में उन्हें उड़ा भी रही थी। हमारा कोई रोज रोज का मिलना जुलना नहीं था। बस कभी कभार जैसे ही मिलना होता था।
मुमकिन है कि मकतूला आपकी बहन न भी हो। टेरेल बोला, अगर आप हमारे साथ चलकर मकतूला की शिनाख्त कर सकें तो काम आसान हो जाएगा। मुझसे मरे हुए चेहरे देखे नहीं जाते। लेकिन ठीक है, चलती हूँ। वे कार में सवार हो गए और मोर्ग की ओर चल पड़े। रास्ते में टेरेल ने पूछा, क्या आपकी बहन का कोई खास बॉयफ्रेंड वगैरह भी था? सवाल पूछते समय वह जोन की ओर ही देख रहा, इसलिए उसने फौरन भांप लिया कि जोन कुछ हिचकिचा रही थी। अगर तुम्हारा मतलब है कि उसका कोई दलाल वगैरह था तो मेरा उत्तर है कि नहीं था। वह बोली, मगर एक आदमी था जिसके साथ वह कोई दो एक साल रही थी। उसे लेकर वह काफी गंभीर थी और दीवानी सी फिरती थी, मगर वह आदमी भी आगे चलकर उससे पल्ला झाड़ गया था। मैंने उस आदमी को लेकर उसे चेताया भी था, लेकिन उसने उस बाबत मेरी एक भी न सुनी थी। कभी सुनती भी नहीं थी। मुझे पता था कि देर सवेर वह आदमी उसे यूँ ही छोड़ देने वाला था। है कौन? ली हार्डी बुकी वुकी है। टेरेल और बीगलर की निगाहें मिली। कितना अरसा हुआ दोनों को अलग हुए? टेरेल ने पूछा। तकरीबन तीन महीने। वह एक दूसरी औरत के फेर में पड़ गया था। स्यू तो बावली सी हो गई थी और दिन रात शराब के नशे में डूबी रहती थी जब वह उसे छोड़कर गया था। कोई तीन हफ्तों बाद उसके हवास काबू में आ सके थे। क्या उस आदमी के पास स्यू के कत्ल की कोई वजह हो सकती है? अगर स्यू ने उसके लिए कोई दुश्वारी न पैदा की हो तो नहीं। बाकी है तो वह बड़ा घटिया आदमी करने को तो बुरे के नाम पर सब कुछ कर सकता है। टेरेल ने ठहरकर इस बात पर गौर किया। वह अभी अपने विचारों में डूबा ही हुआ था कि कार मुर्दाघर पहुंचकर रुक गई। कुछ ही क्षणों में वे एक सफेद चादर से ढकी लाश के सामने खड़े थे। बीगलर उन दोनों के काफी पीछे खड़ा था और इधर-उधर टहल सा रहा था। टेरेल ने धीरे धीरे चादर का उतना हिस्सा नीचे सरकाया जितने में लाश का चेहरा अनावृत हो सकता था। उसने जोन परनेल की ओर सवालिया निगाहों से देखा। लाश का मृत चेहरा देखकर जोन के चेहरे का रंग उड़ गया। वही है, ये मेरी बहन ही है।
उसके स्वर में हल्की सी कर्कशता थी। इससे पहले टेरेल उसे रोक पाता, उसने एक झटके में लाश के ऊपर पड़ी चादर खींच ली। लाश का बुरी तरह कटाफटा जगह जगह से उधड़ा शरीर अब पूरी तरह अनावृत था। ये देखकर वह किसी पत्थर के बुत की तरह अपने स्थान पर जड़ होकर रह गई। बीगलर झटके से आगे बढ़ा और टेरेल की मदद से लाश को वापस चादर से ढक दिया। तो ये बात है। एकाएक जोन चीखी, मुझे शुरू से ही कुछ कुछ आभास था कि तुम लोग मुझसे कुछ छुपा रहे हो, वह टेरेल की ओर मुड़ी। उसकी आंखों में हिंसक भाव थे और क्रोध की लाली थी। टेरेल सकपका सा गया। वह उसकी ओर देखती हुई कर्कश स्वर में बोली, अब ध्यान से सुनो। कैसे भी करके उसके कातिल को पकड़ो। अगर तुमसे न हो पाएगा तो मैं करूंगी। मेरी बहन का ये हाल करने वाला इंसान किसी भी सूरत में बचकर नहीं जाना चाहिए। ठीक है, उसके कर्म बहुत अच्छे नहीं थे, लेकिन इसका मतलब ये कतई नहीं कि कोई भी किसी औरत का इतना बुरा हाल सिर्फ इस बिना पर कर दे कि वह एक गिरी हुई औरत थी। ये अधिकार किसी को नहीं। वह तेजी से मुड़ी और लड़खड़ाते कदमों से सीढ़ियां चढ़कर मोर्ग से बाहर निकल गई। उसके पीछे जाओ और अभी उसे उसके घर छोड़ आओ, टेरेल ने बीगलर से कहा, हम बाद में फिर उससे बात कर लेंगे। बीगलर तेज कदमों से जोन के पीछे भागा। उसके वहां तक पहुंचने से पहले जोन एक पास से गुजर रही एक टैक्सी को रुकवाकर उस पर सवार हो चुकी थी। टैक्सी आगे बढ़ गई। बीगलर को जोन के रुखे, भावहीन चेहरे की बस एक झलक भर मिल पाई। वह वापस टेरेल के पास पहुंचा जो मुर्दाघर के दरवाजे को बंद कर रहा था। वह खुद चली गई। टैक्सी ले ली थी उसने। चलो चलकर देखते हैं कि ड्रेस के पास बताने को कुछ नया है कि नहीं। उसके बाद इस हार्डी के बच्चे को भी चलकर टटोलते हैं। दोनों लोग उस दिशा में बढ़ गए जहां आते समय उन्होंने कार पार्क की थी। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। वाल और उसके पिता वापस स्पेनिश वे होटल पहुंचे। वाल कुछ तनावग्रस्त एवं अनमनी सी थी। उसे इस बात का एहसास पूरी शिद्दत से हो चला था कि हॉस्पिटल में उसकी क्रिस के पास मौजूदगी के दौरान उसके पिता की उसके साथ हमदर्दी पूरी तरह खत्म हो चुकी थी। आगे क्या होने वाला था इसके बारे में भी वह जानती थी, इसलिए मन ही मन वह तैयार हो चुकी थी।
जब तक वे होटल नहीं पहुँच गए, ट्रेवर्स खामोश ही रहा। वहाँ पहुंचकर उसने सधे एवं संतुलित स्वर में कहा, वाल अपना सामान समेटो और मेरे साथ चलो। मुझे पाँच बजे की फ्लाइट लेनी है, इसलिए थोड़ा जल्दी करो। बाकी बातें हम प्लेन में भी कर सकते हैं। मैं यहीं रुक रही हूँ, डैडी। क्रिस को यहाँ ऐसे छोड़कर मैं न्यूयॉर्क आकर करूंगी भी क्या? मैंने गुस्ताव से बात कर ली है। ट्रेवर्स अपने स्वर में झलक आई अधीरता पर काबू करता हुआ बोला, उसका कहना है कि क्रिस के ठीक हो जाने की पूरी संभावना है। और मैं चाहता हूँ कि अब जो मैं कहना चाह रहा हूँ, तुम उसे गौर से सुनो और समझने की कोशिश करो, क्योंकि यह बहुत जरूरी भी है। देखो वाल, क्रिस के साथ जो कुछ भी हुआ है, उसकी रूह में उसके लिए जरूरी है कि वह कड़ी निगरानी में रहे। चूंकि क्रिस अपनी मर्जी से सैनिटोरियम में रहना चाह रहा है, तो फिलहाल उसे दिमागी रूप से पागल सिद्ध किया जाना जरूरी नहीं है। लेकिन अगर उसने सैनिटोरियम से बाहर जाने की जरा भी इच्छा जताई, तो फिर ऐसा किया जाना जरूरी हो जाएगा। फिर तो यह और भी जरूरी है कि मैं यहीं रहूं और रोजाना उससे मिलती रहूं। वाल स्थिर स्वर में बोली, मुझे नहीं लगता कि गुस्ताव तुम्हारा क्रिस से रोज मिलना पसंद करेगा। वह मुझे रोक नहीं सकता। ट्रेवर्स ने अपने हाथों की ओर देखा, फिर थोड़ा अप्रसन्न स्वर में बोला, ठीक है वाल, लेकिन मुझे लगता है कि मुझे तुमसे साफ साफ बता देना चाहिए। क्रिस पर कभी भी हिंसा का दौरा पड़ सकता है। वाल उठकर खड़ी हो गई और चलकर खिड़की के पास पहुंची। पिता की ओर उसने पीठ फेर ली। कमरे में एक उदास सी खामोशी पसर गई जो काफी समय तक बरकरार रही। अंततः ट्रेवर्स बोला, मेरा कहा मानो बेटी, सामान पैक करो और चलो मेरे साथ, देर हो रही है। वह घूमी। उसकी आंखों में मौजूद भावों को देखकर ट्रेवर्स निराश हो उठा। डॉक्टर गुस्ताव ने ऐसा कुछ कहा है उसके हिंसक हो उठने के बारे में? हाँ, और अगर तुम क्रिस से मिलने की जिद करोगी तो उससे अकेले में नहीं मिल पाओगी। क्या मतलब नहीं मिल पाऊंगी? मैं हमेशा उससे अकेले ही मिलती आई हूं। अब क्या कोई नई बात हो गई है?
हाँ, इस बार जो हुआ है वो एक तरह से खतरे का सूचक है, चेतावनी है। जिस तरह की उसकी दिमागी चोटें हैं उसे देखते हुए बहुत संभव है कि अगर उसे इस तरह का दौरा दोबारा पड़ा तो वह उसे ही चोट पहुंचा सकता है जो उसके ज्यादा करीब हो। गुस्ताव का कहना है कि ऐसी स्थिति में उसकी हिंसात्मक प्रवृत्ति इतनी प्रबल भी हो सकती है कि वह किसी का खून भी कर सकता है। तुम उसके पास नहीं ठहर सकती, न ही किसी नर्स की मौजूदगी के बगैर तुम उससे मिल सकती हो। तो क्या ऐसी स्थिति में भी तुम उससे मिलना चाहोगी? मैं हर स्थिति में उससे मिलूंगी, वाल बोली, मैं यहीं रुक रही हूं। वाल बेटा, तुम उससे बहुत प्यार करती हो न? हाँ, करती हूं, बहुत प्यार करती हूं मैं क्रिस से। अगर मैं उसकी जगह होती तो मैं यही उम्मीद करती कि वह मुझे छोड़कर कहीं न जाए। अब इस बारे में आगे बात करना बेकार है डैडी, मैं रुक रही हूं। ट्रेवर्स उठ खड़ा हुआ। तो मैं अब चलता हूं। मैं थोड़ा पहले वाली फ्लाइट ले लूंगा। हाल चाल बताती रहना। मुझे नहीं पता कि तुम यहां अकेले क्या करोगी। मुझे ये भी नहीं पता कि ऐसी स्थिति में तुम अपने किसी दोस्त का यहाँ आकर साथ रहना पसंद करोगी कि नहीं। लेकिन मैं इतना ज़रूर जानता हूँ कि तुम इस बार भी सब कुछ उसी तरह संभाल लोगी जैसा कि हमेशा से करती आई हो। आप मेरी फिक्र न करें डैडी, मैं जल्द ही संभल जाऊंगी। खुद को कभी अकेला मत समझना मेरी बच्ची। मैं हूं, ट्रेवर्स ने आशापूर्ण नेत्रों से उसकी ओर देखा, हूं न? हाँ आप हो डैडी। वाल के चेहरे पर मौजूद भावों को देखकर और उसके स्वर को सुनकर ट्रेवर्स को ये अंदाजा लगाते देर नहीं लगी कि क्रिस से उसका पीछा छुड़ाकर उसे वापस अपने आलीशान लेकिन उदास एवं उजाड़ से घर को आबाद करने की उसकी ख्वाहिश का फिलहाल अभी कोई मोल न था। बाप बेटी के प्रेमिल रिश्तों पर जमी गर्द अभी ज्यों की त्यों बरकरार थी। ऑडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। हार्डी पुलिस के लिए कोई अजनबी नहीं था। वे लोग उसे एक धूर्त एवं बेईमान जुआरी के तौर पर जानते थे जो एक छोटी मोटी मनी ट्रांसफर की दुकान चलाता था, परंतु असल में हवाला का बड़ा खिलाड़ी था। लेकिन इतना शातिर था कि सब कुछ कानून के दायरे में रहकर ही करने का दम भरता था।
टाइम्स टेरेल और बीगलर उसके सत्रह एवेन्यू स्थित दो कमरों के दफ्तर में पहुँचे। उसकी सेक्रेटरी, जो उसकी गैर हाजिरी या फिर उसके रेसकोर्स में मौजूदगी के दौरान उसका दफ्तर संभालती थी, ने बताया कि वह अभी अभी घर के लिए निकल गया था। दोनों फौरन बाहर सड़क पर आए। गली पूरी तरह गर्मी से तप रही थी। दोनों कार में बैठे और तेजी से बेशोर ड्राइव की ओर चल पड़े जहाँ हार्डी बिस्केन वे के सामने एक चार कमरों के पेंटहाउस में रहता था। दस्तक के जवाब में हार्डी ने ही दरवाजा खोला। वह लंबे कद का, भैंसे जैसे शरीर वाला शक्तिशाली व्यक्ति था। उसका रंग दबा हुआ था, लेकिन आँखें नीली थीं। उसकी ठुड्डी पर बना डिंपल निःसंदेह औरतों के लिए बड़ा हाहाकारी साबित होता होगा। कुल मिलाकर उसका व्यक्तित्व आकर्षक था। पुलिस वालों की घूरती हुई सख्त आँखों का स्वागत उसने मुस्कुराकर दिया। चीफ, क्या बात है? आइए आइए, आज तो चींटी के घर भगवान आ गए। पहले कभी आप मेरे गरीब खाने पर यूँ तशरीफ नहीं लाए। आइए। और सार्जेंट, आप भी। दोनों आदमी एक लंबे चौड़े लाउंज में पहुँचे। लाउंज काफी कीमती फर्नीचर से सुसज्जित था। टेरेस खाड़ी की ओर खुलती थी। कमरे के एक तरफ शीशे की दीवार थी, जिसके पीछे भांति भांति के रंग बिरंगे फूलों की वेलें रस्सी के सहारे ऊपर की ओर चढ़ी हुई थीं। कमरे की तकरीबन सारी सज्जा सफेद और हल्के पीले रंग के खुशनुमा रंगों से की गई थी। एक और सफेद पीली धारियों वाले दीवान पर एक खूबसूरत एवं आकर्षक लड़की बैठी थी। उसके काले बाल उसके गोरे अनावृत कंधों तक बिखरे हुए थे। उसने एक सफेद रंग की पोशाक लपेटी हुई सी थी, जो उसकी टांगों के पास से सिमटकर इस हाल में पहुँची पड़ी थी कि जांघों तक का क्षेत्र पूरी बेहयाई से नुमाया था। उसकी ओर कनखियों से देखते बीगलर ने अंदाजा लगाया कि उसकी उम्र तकरीबन तेईस चौबीस के आसपास थी। उसके चेहरे को देखकर ऐसे चेहरों की याद आती थी जो दिखने में तो आकर्षक होते हैं, परंतु भीतर से काफी जटिल होते हैं। ये गीना लैंग है, हार्डी बोला, यह मेरे ब्लड प्रेशर का ध्यान रखती है। कहकर उसने बत्तीसी चमकाई, फिर लड़की से बोला, तुम आराम से बैठो पेकी। ये लोग पुलिस मुख्यालय से आए हैं। ये चीफ टेरेल हैं और ये सार्जेंट बीगलर।
लड़की ने दोनों पर एक निगाह फिराई और थोड़ा आगे बढ़कर अपना लाइम जूस और जिन का मिश्रण युक्त गिलास उठाया और दीवान पर तनिक परे सरक कर उनसे विपरीत दिशा में देखने लगी। पूछा, हाँ तो कहिए, क्या पीना पसंद करेंगे? हार्डी बोला, तुम स्यू परनेल नाम की किसी लड़की को जानते हो? टेरेल ने पुलिसिया अंदाज में। एक क्षण के लिए हार्डी के चेहरे पर बसी मुस्कान लुप्त हुई, लेकिन लगभग फौरन ही वापस भी प्रकट हुई। मगर इतनी देर में ही टेरेल और बीगलर को यह भांपने का पर्याप्त समय मिल चुका था कि प्रश्न उस पर भारी गुजरा था। स्यू परनेल? हाँ, तो क्या मुझे उसे जानना चाहिए? गीना ने गर्दन घुमाकर उसकी ओर घूरकर देखा। उसकी गहरी काली आंखें असहज भाव से कुछ तलाश रही थीं। टालने की कोशिश मत कर, तेरे शब्दों को चबाते हुए बोला, सीधे बोल, जानता है उसे? क्यों? हाँ जानता हूं। एक पुरानी शमा थी जो कब की बुझ भी चुकी। हार्डी बोला, आपने बताया नहीं कि क्या पिएंगे? बीती रात उसका कत्ल हो गया। टेरेल बोला। हार्डी की हंसी यूं लुप्त हुई जैसे बल्ब फ्यूज हुआ हो। कत्ल? स्यू का? हे भगवान, किसने किया? टेरेल और बीगलर दोनों उसके इस अभिनय से अप्रभावित हुए उसे घूरने लगे। वे अच्छी तरह जानते थे कि खाड़ी के इलाके में हार्डी शातिरों का भी बाप था। पिछली रात कहाँ थे? टेरेल ने पूछा। बीलर ने नोटबुक निकाल ली। कहीं आप ये तो नहीं सोच रहे कि मैंने उसका कत्ल किया है? हार्डी टेरेल की ओर देखता हुआ चीखा। सवाल मैं पूछूंगा, जवाब दे हार्डी। खाम खा वक्त मत बर्बाद कर। कहा था मैं? कल रात हार्डी ने यूं जाहिर किया जैसे वो याद करने की कोशिश कर रहा हो और दीवान की ओर बढ़ गया। दीवान के पास पहुंचकर वह गीना के नंगे पैरों के पास बैठ गया। हाँ याद आया, मैं तो यहीं था। क्यों पेकी यहीं था न? गीना ने अपना ड्रिंक चुस्का। उसने खोजी निगाह से हार्डी की ओर देखा। हार्डी उसी की ओर देख रहा था। उसकी गर्दन की नसें तनी हुई थीं। यहां थे। वह अतिरंजित भाव से गुनगुनाती सी बोली, पिछली रात? मुझे कैसे याद होगा कि पिछली रात तुमने क्या किया? अरे सोच तो। हार्डी बोला।
टेरेल ने देखा कि वह बड़ी मुश्किल से अपने गुस्से को नियंत्रित कर पा रहा था। चल मैं याद दिलाता हूँ। हमने वह फिल्म देखी थी जो मैंने तब शूट की थी जब हम की वेस्ट गए थे। शायद आठ बजे के आसपास की बात है। फिर मैं अगले एक घंटे तक इसे एडिट करता रहा था और तुम रिकॉर्ड प्लेयर पर उस रिकॉर्ड के गाने सुनने लगी थीं जो मैंने तुमको लाकर दिया था। फिर हमने फिल्म को दोबारा देखा था। यही कोई दस बजे के कुछ बाद तक। फिर हमने पत्ते खेले थे और तुमने मुझे हरा दिया था। आया याद? फिर हम बिस्तर के हवाले हो गए थे। गीना ने टेरेल की ओर देखा, फिर बीगलर की ओर। अंत में उसने हार्डी की ओर निगाह फिराई। मुझे सिर्फ इतना याद है कि हम सोने के लिए साथ गए थे। अंत में वह बोली, तुम्हारे साथ सोना मुझे हमेशा एक नए एहसास से भर देता है। हार्डी ने एक गहरी सांस ली। उसने टेरेल की ओर देखकर असहाय भाव से कंधे उचकाए। पेकी याद कर, यहाँ जान सूली पर लटकी है, वह कर्कश स्वर में बोला, कुछ भी उल्टा सीधा मत बोल। ये दोनों जानना चाहते हैं कि गई रात मैं कहाँ था। मेरे पास तेरे सिवाय कोई दूसरा गवाह नहीं है। कल शाम साढ़े सात बजे से लेकर आज सुबह तक मैं तेरे साथ ही हूं, है न? एक लंबी असहज सी खामोशी के बाद गीना बोली, हाँ, याद आया। तुम यहीं थे। मुझे सब कुछ साफ साफ याद आ गया है। हार्डी टेरेल की ओर मुड़ा। मैं यहीं था। आपने सुना न? अब भगवान के लिए मुझे ये बताइए कि स्यू को हुआ क्या है। टेरेल ने हार्डी की ओर घूरकर देखा। उसे ऐसी शहादतें कभी पसंद नहीं आती थीं जिसकी तस्दीक का उसके पास कोई जरिया न हो। कल रात तुम्हारे पास कोई फोन आया था? नहीं तो। खाना खाने के लिए तुम लोग बाहर कहीं गए थे? नहीं। गीना ने खाना यहीं पर बना लिया था। कोई तुमसे यहां मिलने आया था? नहीं। यानी मुझे तुम्हारी और इस लड़की की बात ही माननी होगी? इतना काफी नहीं? टेरेल ने गीना के चेहरे पर निगाह टिकाई, फिर बोला, अगर इस आदमी का कत्ल से कोई ताल्लुक हुआ और तुमने इसके पिछली रात यहाँ होने के बारे में सिर्फ मुलाहिजे में झूठ बोला है तो याद रखो तुम पर भी शरीके जुर्म का इल्जाम लगेगा। झूठी गवाही देने की सजा भी कोई कम नहीं है। अपना बयान बदलना चाहो तो बोलो। नहीं। गए।
जवाब देने से पहले गीना ने गिलास उठाकर चुस्की ली, झूठ बोलना मेरी फितरत में कोई नहीं। आगाह करना मेरा फर्ज था, टेरेल ने कहा। उसने बीगलर की ओर देखकर सिर हिलाया। फिर दोनों अपार्टमेंट से बाहर निकल। उनके पीछे दरवाजा बंद करते ही हार्डी बोला, शुक्रिया पेकी, तुमने बहुत अच्छा किया। अच्छा, वह बोली और सिगरेट उठा ली। जब वह उसे सुलगा रही थी, हार्डी उठकर बार के पास पहुंच गया। वहां पहुंचकर उसने व्हिस्की का एक पैक बनाया और उसे लेकर गीना के पास एक कुर्सी पर बैठ गया। अभी वह कुर्सी पर सही से जम भी न पाया था। गीना ने पूछ लिया, स्यू परनेल कौन? कोई नहीं है, हार्डी बोला और मुस्कुराने लगा, फिर भी जानना चाहती हो तो जान ही लो। गश्ती थी, प्रास्टिट्यूशन के धंधे में थी, खास कुछ नहीं। उसने खामोश रहकर हार्डी के चेहरे पर निगाह दौड़ाई। ऐसा? असल में पिछली रात तुम थे कहाँ, ली? हार्डी ने बेचैनी से पहलू बदला। पेकी, मैंने बताया तो था तुम्हें, मैं दोस्तों के साथ बाहर गया था। तो फिर तुमने यह बात पुलिस से छिपाई क्यों? वे लोग तस्दीक करवा सकते थे। मेरे कुछ दोस्त कुछ बखेड़ों में उलझे पड़े हैं। टेरेल से बात करना उन्हें रास नहीं आने वाला था। थे। तब तो काफी अच्छी सोहबत है तुम्हारी। सोहबत नहीं, धंधा। धंधा पेकी। वे दोस्त यार नहीं हैं, वे मुझे बिजनेस दिलवाते हैं। तुम साढ़े तीन बजे से पहले वापस नहीं लौटे थे। तुम उस औरत का कत्ल कर सकते। कर सकता था, मगर किया नहीं है। अब खत्म भी करो। मुझे कतई अच्छा न लगेगा कि तुम कभी मुझे एक पुरानी बुझ चुकी शमा के तौर पर याद करो। कोई नहीं थी या गश्ती के तौर पर मेरा जिक्र करो। गीना हौले से बोली, मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। मैं तुम्हारे बारे में ऐसा कह भी कैसे सकता हूं पेकी? तुम जानती हो अच्छे से। अगर कहा भी कभी या फिर ये शमा भी बुझ गई तो मैं उस पुलिस वाले को कभी भी बता दूंगी कि मुझसे दिन के मामले में हेर फेर हो गई थी। उस दिन गुरुवार था जिस दिन हमने तुम्हारी बताई सारी चीजें की थीं, न कि शुक्रवार।
दोनों काफी देर तक एक दूसरे को घूरते रहे। गीना की काली कजरारी आंखों में बसी कठोरता ने उसे बुरी तरह हौलाया और उसे अपना दिल बैठता सा लगा। अरे छोड़ो भी यार, खत्म कर चलो कोई फिल्म विल्म देखकर आते हैं या घूमकर। अच्छा चलो तुमको कोरल क्लब लेकर चलता हूँ, पसंद आएगा तुम्हें। स्यू परनेल को वहीं लेकर जाते थे। वह झटके से उठ खड़ा हुआ। उसका चेहरा लाल हो उठा और वहां मौजूद सारे कोमल भाव पलक झपकते ही अदृश्य हो गए। वह एकाएक बड़ा खतरनाक एवं बदसूरत नजर आने लगा। देखो गीना, गीना नहीं, पेकी, तुम हमेशा मुझे इसी नाम से बुलाते हो और इतना गुस्सा दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। नहीं, आज रात हम कोरल क्लब नहीं जाएंगे। तुम जाओ और जाकर अपने दोस्तों के साथ मजे करो। मैं अपना दिल खुद ही बहला लूंगी। वह दीवान से उठी, अपना गिलास थामा, लाउंज को पार किया और अपने बेडरूम में चली गई। हार्डी काफी देर तक यूं ही उसी जगह स्थिर खड़ा रहा। उसकी मुट्ठियां खुल और भिंच रही थीं। कुछ संयत होने पर वह भी अपने बेडरूम में गया और अपने पीछे भड़ाक की तेज आवाज के साथ दरवाजा बंद कर लिया। ऑडियोबुक शॉप में आपका स्वागत है। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं।